Hello everyone, welcome to Advait Education. मेरा नाम है Akshay Mishra और आप पढ़ रहे हैं Class 12th Physics की सीरीज। तो प्रीवियस वीडियो में हमने अपना चैप्टर 4 मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म शुरू कर दिया था और प्रीवियस एकदम लेक्चर में हमने क्या पढ़ा कि जब एक चार्ज किसी मैग्नेटिक फील्ड में क्या करेगा, मूव करेगा, तो क्या होती है, उस पर एक फोर्स एक्सपीरियंस होती है। जब वो किसमें रहेगा, एक मैग्नेटिक फील्ड में मूव करेगा चार्ज, तभी उसमें क्या होगी, फोर्स एक्सपीरियंस होगी। यदि वो चार्ज रेस्ट में रहेगा तो उस पर कोई फोर्स एक्सपीरियंस नहीं होगी। अब वो फोर्स कैसे लगती है उसके बारे में हमने देखा, उसका मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हैं हम, उसका डायरेक्शन कैसे निकालते हैं, और हमने क्या देखा कि यदि मैग्नेटिक फील्ड जिस डायरेक्शन में, उसी डायरेक्शन में चार्ज मूव कर रहा है। हमने तीन केस में ये चीज पढ़ी थी। कैसे? फर्स्ट केस हमने क्या देखा कि जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है उसी डायरेक्शन में कोई चार्ज मूव कर रहा है तो उसमें मैग्नेटिक फोर्स क्या होगी, जीरो हो जाएगी, क्योंकि दोनों के बीच का जो एंगल है साइन थीटा से होता है वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये चीज हमने देखी। अब यदि वो परपेंडिकुलर मूव कर रहा है तब जो फोर्स होगी वो क्या होगी, मैक्सिमम होगी। यही चीज हमने देखा, तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते थे, मैग्नेटिक फोर्स, मैग्नेटिक फील्ड और क्या velocity, Fleming's left hand rule से और हम पाम राइट हैंड रूल से, ये सब रूल्स के बारे में हमने प्रीवियस वीडियो में पूरा देखा। और हमने एक लास्ट केस क्या देखा कि यदि वो किसी एंगल से मूव कर रहा है, वेलोसिटी कोई एंगल बना रही है मैग्नेटिक फील्ड में, जो क्या हो, ना ही 90 है ना ही जीरो है, तो इस केस में क्या होगा, वो हेलिकल मोशन में मूव करने लग जाएगा। और जब वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड दोनों वेक्टर्स एक दूसरे के 90 डिग्री होंगे तो इसका मतलब चार्ज कैसा मूव करने लग जाएगा, सर्कुलर मोशन में मूव करने लग जाएगा। तो हमने ये चीज पूरे प्रीवियस वीडियो में पढ़ी। हमने ये देखा कि कैसे एक चार्ज फोर्स एक्सपीरियंस करता है जब वो मैग्नेटिक फील्ड में मूव करेगा, रेस्ट में रहेगा तो उसमें कोई चार्ज एक्सपीरियंस नहीं होती। तो ये अब हम आगे बढ़ेंगे, अब हम देखेंगे कि कोई चार्ज जब इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड दोनों में मूव करेगा तब उसमें कैसी फोर्स होगी, ठीक है, और दोनों का एप्लीकेशन हम लेके कहां जाएंगे, आगे Cyclotron टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे। तो ये कौन सा पार्ट है, हमारा फिफ्थ पार्ट है। इसके पहले हमने चार पार्ट पढ़ लिए हैं इस मतलब इस सब्जेक्ट में, इस चैप्टर में। तो यदि आप चैनल में नए हैं तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक करना ना भूलें, ठीक है। तो शुरू करते हैं अपना टॉपिक। हमने इलेक्ट्रिक फील्ड के इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण कैसी फोर्स एक्सर्ट होती है ये पढ़ लिया है प्रीवियस चैप्टर्स में, इलेक्ट्रोस्टैटिक में। मैग्नेटिक फील्ड के अंदर कैसे मैग्नेटिक फोर्स सेटअप होती है, किस कारण से होती है, चार्ज की वेलोसिटी किस डायरेक्शन में रहेगी, तब कौन कितनी फोर्स लगेगी, ये सारी चीजें हमने पूरी प्रीवियस लेक्चर में देख ली। अब हम देखते हैं जब एक चार्ज मूव करेगा इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड दोनों में, तब उसमें कैसी फोर्स लगेगी, इस चीज के बारे में देखेंगे। और इसी को हम क्या बोलते हैं, Lorentz Force भी बोलते हैं। तो अब हमारा टॉपिक है फोर्स ऑन ए, एक ही चार्ज के बारे में हम देखते हैं, मूविंग चार्ज, एक ही के ऊपर एनालिसिस करते हैं हम, क्योंकि फिर बाकी का भी आसानी से समझ में आ जाता है। Force on a moving charge in a, किसमें रहेगा वो, यूनिफॉर्म में रहेगा, जो बार बार चेंज नहीं होगी, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक Magnetic and electric field, और फील्ड कैसी है, यूनिफॉर्म है, मतलब वो चेंज नहीं हो रही है। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, यही जो हम फोर्स निकालें इसको हम बोलते हैं Lorentz Force. Lorentz Force, इसी फोर्स को हम बोलते हैं Lorentz Force. ठीक है, तो क्या करते हैं हम कुछ चीजें एज्यूम कर लेते हैं। एक चार्ज पार्टिकल है हमारा, चार्ज पार्टिकल जो क्या है, क्यू है, और जनरली हम एक पॉजिटिव चार्ज लेते हैं ताकि एनालिसिस को क्या हो और अच्छे से समझ में आए। ठीक है, वो क्या कर रहा है, मूव कर रहा है, मूविंग इन मैग्नेटिक फील्ड भी है जहां पे B vector and electric field भी है। एक चार्ज क्या कर रहा है, मूव कर रहा है दोनों फील्ड में, इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में भी। मूव नहीं करेगा तो मैग्नेटिक फील्ड की उसमें फोर्स नहीं लगेगी, और इलेक्ट्रिक फील्ड में आ गया चार्ज तो, तो मूव करेगा ही करेगा, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कैसे जाती है, positive to negative. Positive charge रहा तो उसको वो रिपेल करने लग जाएंगी नेगेटिव की तरफ, और अट्रैक्शन के कारण भी जाएगा तो मूव तो हो गई। तो अब हम मान लेते हैं कुछ नोटेशन, क्यू क्या हो जाएगा हमारा, क्यू को हम ले लेंगे, ये क्या होगा, मैग्नीट्यूड बताएगा, मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज, चार्ज का मैग्नीट्यूड क्या है, क्यू बताएगा हमें। वी क्या बताएगा, उसकी velocity, velocity of charge particle, और ई हमारी क्या होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड, और बी होगा हमारा magnetic field, magnetic field. Okay, तो अब हम क्या देखते हैं, सबके कारण हम फोर्स देखते हैं। <clears throat> फर्स्ट हम देखते हैं हम इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण इलेक्ट्रिक फोर्स कितनी होती है। इलेक्ट्रिक फोर्स कैसे निकालते हैं हम इलेक्ट्रिक फोर्स? जब कोई भी एक चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रिक फील्ड में मूव करते रहता है तो क्या होगा, F vector is equal to Q E. ये कहां से आता है फॉर्मूला, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी से। वही बताती है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या होगी, force experience by per unit positive test charge. तो एफ के नीचे क्या रहता है, डिवाइडेड में क्यू रहता है, तो यहां से हम फोर्स निकाल सकते हैं। तो याद रखिएगा ये जो क्यू है ये क्या है, हमारा टेस्ट चार्ज है, जो इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण क्या हो रहा है, मूव हो रहा है, फोर्स एक्सपीरियंस हो रही है उसके कारण। इलेक्ट्रिक फील्ड कौन जनरेट कर रही है उसके बारे में यहां पे कुछ नहीं बताया, कोई एक सोर्स है जो इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट कर रही है। ठीक है, याद रखिएगा ये बात। सेकंड देखें हम दूसरा क्या, मैग्नेटिक फोर्स। मैग्नेटिक फोर्स हम कैसे निकालते हैं, यही हमने प्रीवियस लेक्चर में देखा है।
मैग्नेटिक फोर्स। तो मैग्नेटिक फोर्स हमने कैसे निकाली प्रीवियस लेक्चर में? एफ वेक्टर इक्वल टू क्या होता है? Charge into velocity vector cross B vector. दोनों वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट, तीनों क्या होते हैं? एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर होते हैं, तीनों एक्स वाई जेड अलग अलग एक्सिस में होते हैं। इसी के बारे में हमने पूरा प्रीवियस लेक्चर में डिस्कशन किया है, डायरेक्शन, मैग्नीट्यूड कैसे कैसे चेंज होगा। दो A B cross, A cross B का मतलब क्या होता है यहाँ पे? ए बी साइन थीटा, तो वी बी साइन थीटा यदि हम इसको नॉर्मल फॉर्म में लिखें तो ऐसे हम क्या करते हैं, अपनी इलेक्ट्रिक फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स निकालते हैं। अब एक जो चार्ज है वो यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में भी है और इलेक्ट्रिक फील्ड में भी है, तो दोनों फोर्स लगेगी उसमें। तो इसका मतलब यदि हम देखें कि नेट फोर्स कितनी लगेगी, तो नेट फोर्स, और यही क्या होगी हमारी Lorentz Force होगी। नेट फोर्स हमारी कैसे डिनोट कर दें हम इसको? एफ से, और यही जो फोर्स होती है नेट फोर्स जो लगती है इसी को हम बोलते हैं Lorentz Force. तो इसको हम डिनोट करते हैं एफ लॉरेंट्स, जो लॉरेंट्स की फोर्स है, और वो किसके बराबर होगी? एफ वेक्टर, ये भी एक वेक्टर क्वांटिटी तो होगी, और इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक फोर्स प्लस कौन सी फोर्स? Magnetic force. एक इलेक्ट्रिक के, इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण फोर्स, दूसरी मैग्नेटिक फील्ड के कारण फोर्स। कोई कोई लोग सिर्फ मैग्नेटिक फोर्स को भी Lorentz Force बोलते हैं, हाँ ऐसा बोल सकते हैं जब इलेक्ट्रिक फोर्स क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। बट Lorentz Force क्या होती है, दोनों का यहाँ पे सम होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, वैल्यू पुट करते हैं, तो क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फोर्स क्या है, Q E vector plus magnetic force क्या है हमारी, क्यू ब्रैकेट में वी वेक्टर क्रॉस प्रोडक्ट किसका, मैग्नेटिक फील्ड का, यही है, ओके। तो Lorentz Force कितनी हो जाएगी, क्यू को कॉमन निकाल लेते हैं हम, तो अंदर में क्या हो जाएगा, E vector plus V cross B vector, यही आ जाएगी। तो ये आ गई क्या हमारी Lorentz Force. जब एक चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों में रहेगा तो ऐसी वो फोर्स एक्सपीरियंस करेगा। यदि नेगेटिव चार्ज पार्टिकल हुआ तो वो क्या करेगा, अपोजिट फोर्स एक्सपीरियंस करेगा, सेम इतनी। यदि नेगेटिव चार्ज रहा एक्सपीरियंस सेम फोर्स, और वो क्या रहेगी, अपोजिट डायरेक्शन में रहेगी, same force in opposite direction. यही चीज हमने प्रीवियस लेक्चर में भी देखी थी। एक चार्ज पार्टिकल हमने माइनस लेके देखा था तो फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल को हम क्या कर रहे थे, उल्टा करके उसकी फोर्स निकाल ले रहे थे, क्योंकि वो क्या था, नेगेटिव चार्ज पार्टिकल था। तो ये क्या होती है, ये जो फोर्स का एक्सप्रेशन है इसी को हम क्या बोलते हैं, Lorentz Force. मतलब एक चार्ज पार्टिकल जब मैग्नेटिक और इलेक्ट्रिक फील्ड में दोनों में मूव करेगा तो Q E vector cross V, E vector plus V cross B vector की उसमें क्या लगेगी, नेट फोर्स लगेगी। ठीक है, तो ये आगे बढ़ते हैं, अब नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। तो ये Lorentz Force का छोटा सा टॉपिक रहता है। अब इसके बारे में हम पूरा एनालिसिस करते हैं कैसे। तो नेक्स्ट टॉपिक आएगा हमारा motion of a charge particle, motion of charge particle in combined. अब यहां से आपको क्या समझ में आ जाएगा डायग्राम से, ताकि कैसा मोशन होता है, combined electric and magnetic field. अब उसका हम पूरा मोशन के ऊपर क्या करेंगे, एनालिसिस करेंगे, जिसको हम क्या बोलते हैं, इसी चीज को हम क्या बोलते हैं, वेलोसिटी सिलेक्टर। हम ऐसे दोनों फील्ड को एडजस्ट करते हैं कि हमें एक पर्टिकुलर वेलोसिटी की चार्ज पार्टिकल मिल जाए, ताकि उसमें नेट फोर्स जीरो हो जाए। तो यहाँ पे ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसको हम क्या बोलते हैं, वेलोसिटी सिलेक्टर। तो कैसे हम निकालते हैं और क्या होता है वेलोसिटी सिलेक्टर, इसके बारे में देखते हैं। ओके, तो फर्स्ट अभी हमने क्या देखा, नेट फोर्स कितनी एक्सपीरियंस करेगा कोई पार्टिकल जब वो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड दोनों में रहे, तो वो कौन सी फोर्स होती है, Lorentz Force. ठीक है, अब लॉरेंट्स नहीं बोलते हैं, नॉर्मल फोर्स बोल देते हैं, तो जो क्या हो जाएगी, Q E vector plus V vector cross B vector. ये क्या करेगा, वो नेट फोर्स कंसीडर करेगा। ठीक है, अब हमें केस कंसीडर करना पड़ेगा। तो जितने अलग-अलग केसेस होते हैं उसका क्या होता है, अलग-अलग आता है। बट सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे जो बेसिक वाला केस होता है उसमें हम क्या मान लेंगे कि दोनों परपेंडिकुलर है एक दूसरे के, इलेक्ट्रिक फील्ड भी मैग्नेटिक फील्ड भी, और इन दोनों के परपेंडिकुलर क्या है, वेलोसिटी है चार्ज पार्टिकल की, मतलब तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, ऐसा हम ये केस मानते हैं। तीनों के बीच का एंगल क्या है, 90 डिग्री। यही केस क्या रहता है हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट रहता है, और इसी में हमें क्या मिलती है, वेलोसिटी सिलेक्टर मिलता है। ओके, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, एक डायग्राम बनाते हैं। ये हो गया हमारा एक्स एक्सिस, ठीक है, वाई एक्सिस और ये एक हो गया हमारा जेड एक्सिस। तीनों एक्सिस ले लिए क्योंकि तीनों चीज क्या है यहाँ पे परपेंडिकुलर है। ओके, अब चार्ज पार्टिकल यहाँ पे रेस्ट में था, नहीं लगेगी फोर्स, मोशन में आ गया तो यहाँ पे कहीं पे ले लेते हैं, ठीक है। जो पार्टिकल है वो उसकी वेलोसिटी कहाँ है, एक्स डायरेक्शन में, याद रखिएगा। एक पार्टिकल है जो we x direction में क्या कर रहा है, जा रहा है, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड कैसी है, इलेक्ट्रिक फील्ड है वाई डायरेक्शन में, यह है हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जा रही है, मतलब जरूर नीचे पॉजिटिव होगा ऊपर नेगेटिव होगा, प्लेट लगी होंगी। इसको मैं मेन डायग्राम में भी आपको बना के दिखाऊंगा कि कैसे होगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, वाई डायरेक्शन में। यदि ये डायग्राम आपको नहीं भी समझ में आता तो इसके बाद जस्ट हम एक डायग्राम बनाएंगे, उससे आपको एकदम क्लियर हो जाएगा कि ऐसा कैसे हो सकता है। ओके, इलेक्ट्रिक फील्ड है वाई डायरेक्शन में और जो मैग्नेटिक फील्ड है वो क्या है हमारे जेड डायरेक्शन में, मतलब ऐसे जेड डायरेक्शन में, ये दोनों एक्स वाई में है और मैग्नेटिक फील्ड पूरी ऐसे है यहाँ पे जेड डायरेक्शन में। तो जेड डायरेक्शन की हम कैसे बनाएंगे, ये हो गई हमारी मैग्नेटिक फील्ड। ओके, तो अब ये चार्ज क्या करेगा, एक फोर्स एक्सपीरियंस करेगा, ठीक है। ओरिजिन से मान के चलते हैं गुजर रहा है, वेलोसिटी तो है ही उसकी। चार्ज क्या है हमारा क्यू, कहीं भी रखा हो, बस यहाँ पे मूव हो, इसलिए मैं एक्स एक्सिस में आगे में ले लिया और रेस्ट में ना हो, ठीक है। तो यदि इस पॉइंट से गुजरते रहता वो और मूव करते रहता तो कैसे फोर्स एक्सपीरियंस करेगा, एक तो ये इलेक्ट्रिक फोर्स एक्सपीरियंस करेगा। क्यों ऐसे इलेक्ट्रिक फोर्स एक्सपीरियंस करेगा, क्योंकि चार्ज पार्टिकल क्या है, पॉजिटिव चार्ज हम लेते हैं और इलेक्ट्रिक जो फील्ड है ऊपर की तरफ जा रही है, इसका मतलब नीचे जरूर पॉजिटिव चार्ज होगा और वो उसको क्या करेगा, रिपेल करेगा। ऑब्वियस ही बात है, सेम चार्जेस एक दूसरे को रिपेल करेंगे तो रिपेल करेगा, इसलिए इलेक्ट्रिक फोर्स क्या आएगी, यहां पे आएगी एफ ई, इस डायरेक्शन में आएगी। और जस्ट इसके अपोजिट, मतलब वाई एक्सिस में ही, वाई एक्सिस में ही क्या आएगी हमारी मैग्नेटिक फील्ड की भी फोर्स आएगी, एफ बी वेक्टर। ये याद रखिएगा, ये जो फोर्स आ रही है ये वाई एक्सिस में ही आएगी। मतलब और अच्छे से क्लियरली बोले तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड की जो ये फोर्स लग रही है इसके ऊपर वो क्या है हमारी पॉजिटिव वाई में है, और जो मैग्नेटिक फील्ड के कारण इसको फोर्स लगेगी वो किसमें आएगी, नेगेटिव वाई में आएगी। बिल्कुल रूल से हम निकाल सकते हैं इसको कि कैसे फोर्स आएगी। देखते हैं, right hand palm rule use करते हैं, राइट हैंड यूज करना है, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन जेड डायरेक्शन में आपकी तरफ आ रही है, ओके। तो ये हो गया मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन ऐसा इस तरफ, अभी वेलोसिटी नहीं देखते हैं, तो जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड रहती है उस डायरेक्शन में चारों उंगलियां, तो ये मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन हो गया। वेलोसिटी कहां है, उस तरफ है, तो ये वेलोसिटी का डायरेक्शन हो गया, मैग्नेटिक फील्ड और वेलोसिटी का डायरेक्शन। तो जो पाम है वो क्या देगा मेरे को, फोर्स का डायरेक्शन देगा। फोर्स कहां आएगी, नीचे आएगी, नीचे की तरफ आएगी, यहाँ पे फोर्स ऐसे नीचे की तरफ, तो इसलिए फोर्स क्या आई, वाई एक्सिस में आई। भले मैग्नेटिक फील्ड जेड एक्सिस में है मगर फोर्स कौन सी आएगी, वाई एक्सिस में आएगी। ऐसी मैग्नेटिक फोर्स हम निकालते हैं।
दूसरा हम फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल भी यूज कर सकते हैं, उसमें लेफ्ट हैंड रहता है। लेफ्ट हैंड रूल कैसा रहता है, पहले फोर फिंगर रहेगी हमारे मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में। मैग्नेटिक फील्ड कहाँ है, आपकी तरफ है, ये हो गया मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन, ठीक है। वेलोसिटी कहाँ है, वेलोसिटी आपकी ये वाली फिंगर बताती है, मतलब मिडिल फिंगर। तो ये क्या है हमारे वेलोसिटी का डायरेक्शन। थंब क्या बताएगी, फोर्स का डायरेक्शन। तो मैग्नेटिक फील्ड आपकी तरफ, वेलोसिटी उस तरफ, थंब नीचे की तरफ है, तो ये जो थंब बताएगी फोर्स का डायरेक्शन। हम बिल्कुल ऐसे ही फोर्स आएगी। अभी हम एक प्लेट बना के भी इसको देख लेंगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा। ओके, तो ये चीज एकदम क्लियर हो गई होगी मेरे हिसाब से। डायरेक्शन यहाँ पे कोई बोलेगा कि सर Z में मैग्नेटिक फील्ड है तो मेरे को इमेजिन नहीं करते बन रहा है कि Y में कैसे फोर्स आएगी, तो इसीलिए राइट हैंड रूल से तीनों परपेंडिकुलर हैं एक दूसरे के, ये दोनों तो है ही परपेंडिकुलर, तो फोर्स भी क्या होती है, परपेंडिकुलर ही आती है। ओके, तो अब हम देखते हैं यहाँ पे कौन कौन किस जगह में है। इलेक्ट्रिक फील्ड अपनी कौन से एक्सिस में है, वाई एक्सिस में है। तो यहाँ पे हम कौन सा लेंगे, यूनिट वेक्टर यदि हमें लेना पड़े, क्योंकि हमें डायरेक्शन शो करना है, तो यूनिट वेक्टर क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड होगी हमारी नॉर्मल ई, पहले वेक्टर था और वाई डायरेक्शन में है तो जे कैप, जे कैप लगाएंगे, क्यों, क्योंकि वो वाई डायरेक्शन में। ओके, मैग्नेटिक फील्ड के बारे में बात करें, बी वेक्टर, तो ये कौन से डायरेक्शन में, जेड डायरेक्शन में, तो बी और जेड में कौन सा यूनिट वेक्टर लेते हैं हम, के कैप, तो ये क्या हो जाएगा, बी के कैप। ओके, और एक और चीज क्या है, वेलोसिटी, जो भी वेक्टर फॉर्म में वो कौन से डायरेक्शन में, एक्स डायरेक्शन में वेलोसिटी जा रही है, तो उसको हम लेंगे वी आई कैप, क्योंकि एक्स डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर क्या होता है, आई कैप। ठीक है, हमने ले लिया इन तीनों चीजों को। ओके, अब फर्स्ट हम देखते हैं क्या, इलेक्ट्रिक फोर्स के बारे में। तो F E electric force first हम, तो ये क्या होती है इलेक्ट्रिक फोर्स, वेक्टर फॉर्म में लेना है। ओके, बिल्कुल वेक्टर फॉर्म में ही रखते हैं अभी सारी चीजों को, तो ये हो गई वेक्टर फॉर्म। और क्या हो जाएगी, क्यू ई, वेक्टर तो होती है, अब क्यू ई का वेक्टर हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, क्यू ई, और कौन से एक्सिस में थी इलेक्ट्रिक फोर्स अपनी, तो जे कैप में मिल रही थी, तो वहां पे मतलब वाई एक्सिस में, तो यहां पे हम लगा देंगे E J cap, J cap हो गया, बिल्कुल ठीक है। मैग्नेटिक फोर्स के बारे में देखते हैं, तो मैग्नेटिक फोर्स एफ बी, और ये कितनी होगी, equal to equal to Q bracket में V vector cross B vector, यही है। ओके, दोनों को वेक्टर से हटाएंगे तो यहां पे डालना पड़ेगा दोनों का यूनिट वेक्टर। V कौन सा था, एक्स एक्सिस में था, और B था K में, तो यहां पे क्या हो जाएगा, V नॉर्मल हो जाएगा, I cap cross B, B normal हो जाएगा, और किसमें है वो Z एक्सिस में, तो K कैप। अब यहां पे जो वैल्यू आएगी इसकी वो क्या आएगी, आई कैप और के कैप को जब हम क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे तो यहाँ पे वैल्यू माइनस आ जाएगी। ठीक है, माइनस क्यों आएगी, ठीक है देखते हैं उसके बारे में। तो दोनों को करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगी value minus Q V B, और आई कैप के कैप क्या होता है, जे कैप ही होता है। आई कैप क्रॉस के कैप मतलब एक ही दो यूनिट वेक्टर्स का यदि हम क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे तो क्या आएगा, आई कैप और के कैप करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा जे कैप आ जाएगा, माइनस आएगी, अपोजिट डायरेक्शन में आ रही है। ठीक है, तो अब यहाँ पे हो सकता है कि आपको थोड़ा सा डाउट हो कि दो यूनिट, दो यूनिट वेक्टर्स का हम क्रॉस प्रोडक्ट कर रहे हैं तो उसकी वैल्यू नेगेटिव कैसे आ रही है, क्योंकि वेक्टर है नेगेटिव आ रही है, इसका मतलब क्या है कि कुछ एंगल पे डिपेंड होगा, साइन पे तो डिपेंडेंसी रहती है। साथ ही साथ यदि ये चीज समझने में तो भी दिक्कत होती है तो आप देख सकते हैं electric field positive J cap में है, और जब हम अपना थंब रूल लगाए, फ्लेमिंग रूल लगाए और राइट हैंड पाम रूल लगाए तो हमें मिली मैग्नेटिक फील्ड की फोर्स जे, मतलब माइनस वाई एक्सिस में हमें मिली मैग्नेटिक फील्ड की फोर्स, तो सही है वो वहां पे। तो यहाँ पे जो ये एक्सप्रेशन आ रहा है हमारा minus Q V B J cap में आ रहा है, तो बिल्कुल सही आ रहा है, हमें फोर्स जरूर जे कैप मतलब नेगेटिव वाई एक्सिस में हमें मिल रही है फोर्स मैग्नेटिक फील्ड की, मैग्नेटिक फोर्स। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं, समझ में आ रहा है। किसी को डाउट हो सकता है कि दो यूनिट वेक्टर्स का क्रॉस प्रोडक्ट नेगेटिव कैसे आ रहा है, तो एक तो एंगल भी रहता है, दूसरी बात यहां पे हमें समझ में भी आ रहा है कि क्यों नेगेटिव आ रहा है। तो टोटल फोर्स यदि हम निकालें या हम बोले नेट फोर्स, तो वो क्या हो जाएगी, एफ इलेक्ट्रिक फोर्स प्लस जो फोर्स है किसके कारण, मैग्नेटिक फील्ड के कारण। ओके, तो देखते हैं कितनी आएगी, दोनों की वैल्यू पुट करते हैं, मतलब नेट फोर्स अब हम देख रहे हैं, तो Q, Q E J cap, okay, Q E J cap ये क्या है हमारी इलेक्ट्रिक फोर्स प्लस क्यू, और बीच में क्या आ रहा है, माइनस आ जा रहा है, ये वाली टर्म तो माइनस है, तो minus Q V B J cap, यही आ रही है हमारा एक्सप्रेशन बिल्कुल। तो यहां से नेट फोर्स हमारी कितनी निकल जाएगी, F vector equal to Q को कॉमन ले लेते हैं, कैप भी कॉमन ले सकते हैं, तो E minus V B J cap, ये आ रही है हमें फोर्स। मतलब पार्टिकल जब इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों में मूव कर रहा है तो उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स लगा रही है अपने जिस कंडीशन में हमने लिया है पॉजिटिव वाई एक्सिस में, मैग्नेटिक फील्ड फोर्स लगा रही है नेगेटिव वाई एक्सिस में, मतलब दोनों नेट फोर्स उसकी जो फोर्स ज्यादा रही वो उसको उस तरफ मूव कराएगी। मतलब यदि दोनों फोर्स को हम बराबर कर दिए तो पार्टिकल सीधा चलने लग जाएगा, एकदम स्ट्रेट लाइन में चलने लग जाएगा। तो जब पार्टिकल एकदम स्ट्रेट लाइन में चलने लग जाएगा तो वही जो वेलोसिटी होगी उसी को हम बोलेंगे वेलोसिटी सिलेक्टर। ठीक है, तो हमने यहां पे देख लिया कि जो दोनों फोर्सेस हैं, बोथ फोर्सेस जो है हमारी इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक क्या है, आर ऑपोजिट इन डायरेक्शन, और एक ही एक्सिस में है, ये तो हमें दिख ही रहा है। तो जो दोनों फोर्सेस हैं वो क्या है, अपोजिट है डायरेक्शन में। तो इसका मतलब यदि हम एडजस्ट करें, देखते हैं, इफ वी एडजस्ट, किसको एडजस्ट करें हम, इलेक्ट्रिक फील्ड को और मैग्नेटिक फील्ड को, यदि हम ऐसा एडजस्ट करें such that, such that magnitude, such that magnitude of, magnitude of two forces are equal, two forces are equal, मतलब दोनों एक दूसरे को क्या कर दे रही है, कैंसल आउट कर दे रही है। यदि हम ऐसा एडजस्ट करें इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड को ता, ताकि जो दोनों फोर्सेस है उसका मैग्नीट्यूड क्या हो जा रहा है, जीरो हो जा रहा है, या दोनों को बैलेंस कर दे रही है, तो total force on charge, total force जो चार्ज में है वो क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। बिल्कुल, यदि हम ऐसा मैनेज करें क्योंकि दोनों अपोजिट में भी है, एंड चार्ज, और वो वहां पे क्या रहेगा, एकदम सीधा चलते रहेगा, will charge will move undeflected. तो जो चार्ज है वो कैसे मूव करने लग जाएगा, बिना डिफ्लेक्ट हुए ही मूव करने लग जाएगा, मतलब वो स्ट्रेट लाइन में फंस जाएगा। तो चार्ज क्या हो जाएगा, स्ट्रेट लाइन में फंस जाएगा। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, वेलोसिटी सिलेक्टर। ठीक है, कंडीशन देखते हैं अब उसकी। तो हमें क्या करना है, दोनों फोर्स को ऐसा सेटअप करना है ताकि दोनों का रिजल्टेंट जीरो हो जाए, कोई भी नेट फोर्स ना आए। तो ऐसा करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो इलेक्ट्रिक फोर्स है क्यूई वो बराबर होनी चाहिए किसके, क्यूवीबी के, मैग्नेटिक फोर्स के। तभी क्या होगा, दोनों का नेट रिजल्ट क्या हो जाएगा, जीरो। तो यहां से क्यू क्यू क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। वी की वैल्यू निकालें तो V is equal to क्या है, ई बाई बी। ये आ जाएगा हमारा एक्सप्रेशन कि वेलोसिटी सिलेक्ट हम कैसे करेंगे। तो यहां से हम क्या बोल सकते हैं, to used, used to select charge, used to select charge particle of particular, particular velocity. इसकी मदद से हम क्या कर पाएँगे, एक चार्ज सिलेक्ट कर पाएँगे जो क्या होगा, एक पर्टिकुलर वेलोसिटी का होगा। तो इसलिए हम इसको क्या बोल सकते हैं, वेलोसिटी सिलेक्टर। क्या होगा, जब हम अपनी फोर्स को सेट करेंगे, इलेक्ट्रिक फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स को, तो ऐसे चार्जेस जिनमें फोर्स एकदम बराबर हो जाएगी वो चार्ज सीधा निकल जाएँगे मैग्नेटिक और इलेक्ट्रिक फील्ड में, एकदम अनडिफ्लेक्टेड जाएँगे। तो ऐसे हम क्या कर सकते हैं, जैसे चार्ज पार्टिकल हमको चाहिए वैसा सिलेक्ट कर सकते हैं। बहुत सारे चार्ज पार्टिकल छोड़ दिए, जो हमें चाहिए, जिस वेलोसिटी का हमें चार्ज पार्टिकल चाहिए वो चार्ज पार्टिकल क्या हो जाएगा, पास हो जाएगा। ओके ठीक है, तो ऐसा यदि ये चीज नहीं समझ में आती तो हम क्या करते हैं, इसको एक और कंडीशन से समझते हैं। हम क्या लेते हैं, इन्फिनाइट प्लेट लेते हैं। ये अपनी एक प्लेट हो गई और ये क्या है, इन्फिनाइट प्लेट है, ठीक है, क्योंकि चार्ज मूव करेगा तो उसको ज्यादा डिस्टेंस चाहिए, इसलिए हम एक इन्फिनाइट प्लेट ले ले रहे हैं। इन्फिनाइट प्लेट, ये आजू बाजू में ऐसा बनाने का मतलब ही है कि इसका मतलब ये प्लेट की लंबाई हम नहीं शो कर सकते, लेंथ इसकी। नीचे भी है, हमने क्या ले ली, इन्फिनाइट प्लेट ले ली, और कितनी प्लेट ली है, दो। ओके, अब हम क्या करते हैं, इसमें पहले तो इलेक्ट्रिक फील्ड सेटअप करते हैं। तो इलेक्ट्रिक फील्ड सेटअप करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इस प्लेट को कर देते हैं पूरा पॉजिटिव चार्ज। ये प्लेट हो जाएगी हमारी पूरी पॉजिटिव चार्ज, और इस प्लेट को क्या कर देते हैं, पूरा नेगेटिव चार्ज कर देते हैं। तो इलेक्ट्रिक फील्ड सेटअप हो जाएगी, जो कहां से कहां जाती है, पॉजिटिव से नेगेटिव जाती है। बिल्कुल इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस ऐसी जाती हैं। तो ये जाने लग गई हमारी electric field. Electric field setup हो गई। कैसे सेटअप किया हम इलेक्ट्रिक फील्ड, आपने देखा, और किस डायरेक्शन में हमने सेटअप किया, वाई डायरेक्शन में, जैसा हमने क्वेश्चन में कंडीशन ली थी। ओके, तो इलेक्ट्रिक फील्ड हमने सेटअप कर ली दो प्लेट्स को चार्ज करके। ओके, अब क्या करते हैं हम, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड सेटअप करते हैं। और मैग्नेटिक फील्ड कैसी सिलेक्ट करते हैं, बाहर की तरफ, आपकी तरफ आउटवर्ड आ रही हो, क्योंकि यहाँ पे हमने कौन सा केस लिया है, दोनों एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर। ठीक है, तो ये हो गई हमारी मैग्नेटिक फील्ड, जिसको हम कैसे डिनोट करेंगे, डॉट से। डॉट का मतलब क्या होता है कि फील्ड जेड एक्सिस में और आपकी तरफ आ रही है, क्रॉस होता तो इसका मतलब बोर्ड के अंदर जा रही है फील्ड। तो ये हो गई हमारी मैग्नेटिक फील्ड भी यहाँ पे हमने सेटअप कर दी। ओके, अब देखते हैं बीच में चार्ज पार्टिकल, ये हो गया हमारा चार्ज पार्टिकल जो क्या है, एक पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है तभी हो पाएगा ऐसा। नीचे जो प्लेट है पॉजिटिव है तो इसको रिफ्लेक्ट करेगी वो ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ ढकेलेगी, और इधर तो यहाँ पे नेगेटिव चार्ज प्लेट है पूरी, तो वो उसको अट्रैक्ट भी करेगी। तो इलेक्ट्रिक फोर्स क्या होगी इसमें, ऊपर की तरफ लगेगी। मैग्नेटिक फोर्स अभी नहीं लगेगी, रेस्ट में है तो। अब जब यदि हम इसको वेलोसिटी दे दें, यदि हम मूव करने लग जाए एक वेलोसिटी v से, तो मैग्नेटिक फील्ड भी क्या होने लग जाएगी, सेटअप होने लग जाएगी, ठीक है। तो अब इस चार्ज को हम देखते हैं, यहाँ ये हमारा पॉजिटिव चार्ज है, इसी चार्ज को हम देख रहे हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण फोर्स कैसे लगेगी इसमें, ऊपर की तरफ जा रही है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन, चार्ज भी पॉजिटिव है, तो ये लगेगी हमारी एफ ई, इलेक्ट्रिक फोर्स लगेगी, ठीक है। अब मैग्नेटिक फोर्स, मैग्नेटिक फोर्स कैसे लगेगी इसमें, तो लगाना पड़ेगा हमें पाम रूल, ठीक है, लगाते हैं। मैग्नेटिक फील्ड कहाँ है, आपकी तरफ, चारों उंगलियां आपकी तरफ, वेलोसिटी किस तरफ है, एक्स तरफ में अंगूठा है, वेलोसिटी देगा, तो जो पाम है वो मेरे को क्या देगी, फोर्स देगी। तो ये हो गई फोर्स, मतलब जो मैग्नेटिक फोर्स है वो कैसे लगेगी, ये एफ ई। अब समझ में आया आपको वो वाला डायग्राम, ठीक है। एक और रूल से देखते हैं, फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल से। तो मैग्नेटिक, पहले मैंने फोर फिंगर में मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है पॉइंट आउट करूंगा, ऐसे आपकी तरफ मैग्नेटिक फील्ड निकल रही है। उसके बाद अपनी मिडिल फिंगर को मैं वेलोसिटी की तरफ पॉइंट आउट करूंगा, तो ये हो गई वेलोसिटी। तो जो मेरी थंब है वो मेरे को क्या देगी, फोर्स का डायरेक्शन देगी, तो ये फोर्स का डायरेक्शन, ठीक है, या इसको करंट भी बोलते हैं हम, तो करंट मतलब मोशन ऑफ पॉजिटिव चार्जेस ही होता है। तो ये, तो देखिए मैग्नेटिक फोर्स कहां दे रही है मेरे को, नीचे की तरफ, ये आपकी तरफ मैग्नेटिक फील्ड, उस तरफ वेलोसिटी, नीचे फोर्स। तो ये क्या हो गया, ऐसा हम क्या करेंगे, कंडीशन बनाएंगे। तो ऐसा करने से क्या होगा, यदि हमने वेलोसिटी सिलेक्टर लिया और यहां पे हमने एक स्लिट लगा दी, तो जो पार्टिकल में हम नेट फोर्स देंगे, जिस पार्टिकल को हमें चाहिए वो पार्टिकल्स क्या हो जाएंगे, सीधा यहां से ट्रांसफर हो जाएंगे बिना डिफ्लेक्टेड हुए। यदि किसी पार्टिकल में इलेक्ट्रिक फील्ड की फोर्स ज्यादा हुई तो वो क्या हो जाएगा, ऐसे डिफ्लेक्ट हो जाएगा। यदि किसी में मैग्नेटिक फील्ड की फोर्स ज्यादा रही तो वो क्या हो जाएगा, ऐसे डिफ्लेक्ट हो जाएगा। यहां पे हमने क्या लगाया, बीच में एक स्लिट लगाई है, ओके। तो जो पार्टिकल चाहिए हमें वेलोसिटी, जिस पार्टी, जो पार्टिकल की हमें जो वेलोसिटी चाहिए वो क्या हो जाएगा, इस स्लिट से पास हो जाएगा ऐसी फील्ड प्रोड्यूस करने के कारण, और हमें क्या मिल जाएगा, एक पर्टिकुलर वेलोसिटी का पार्टिकल मिल जाएगा। तो यही इसका क्या रहता है, एप्लीकेशन रहता है वेलोसिटी सिलेक्टर का। तो आप प्लेट वाले से क्या कर सकते हैं, अच्छे से समझ सकते हैं। <clears throat> ओके, आगे बढ़ते हैं। अब क्या करते हैं, एक इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन बनाते हैं, तो क्या होगा और हमें समझ में आएगा। <clears throat> ठीक है, क्वेश्चन देखते हैं ये वाला क्या बोल रहा है।
A proton beam, a proton, ठीक है, एक ही प्रोटॉन है, beam passes without deviation through a region of space. एक, एक ही प्रोटॉन की बीम है, वो क्या हो रही है, पास हो रही है एक रीजन ऑफ स्पेस में बिना डेविएट हुए, ठीक है, where, where there are uniform transverse mutually perpendicular electric and magnetic field, ठीक है, यूनिफॉर्म है, मैग्नेटिक और इलेक्ट्रिक फील्ड है, दोनों यूनिफॉर्म है और दोनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, मतलब दोनों अलग-अलग एक्सिस में दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री होगा। With E is equal to 220 kilowatt per meter, magnetic electric field की वैल्यू दी है और B दिया है हमें 50 मिली टेस्ला, छोट M मतलब मिली टेस्ला हमें मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू दी है। Then the beam strikes a grounded target, एक बीम एक ऐसे टारगेट को हिट करती है जो हिल नहीं रहा है, ग्राउंडेड मतलब उसको ग्राउंड करके रखे हैं, हम जाने नहीं दे रहे, तो एक बीम इसको स्ट्राइक करती है। Find the force imparted by the beam on the target, तो उस पर तो नेट फोर्स जीरो होगी क्योंकि वो स्ट्रेट लाइन में जा रही है, मगर वो जब हिट करेगी किसी टारगेट को तो उसके ऊपर जो फोर्स आ रही है, इंपैक्ट फोर्स, वो कितनी होगी निकालने बोल रहे हैं। If beam current is equal to I equal to current की हमें वैल्यू दी है कितनी, 0.80 मिली एम्पियर हमें करंट की वैल्यू दी है, ठीक है, कितना वो इंपैक्ट करेगी फोर्स उसके बारे में हमें निकालने बोला है। सॉल्व कर सकते हैं इस क्वेश्चन को, ओके सॉल्व करते हैं, जो अभी हमने कंसेप्ट यूज किया उसी से बनेगा। देखते हैं थोड़ी सी और तिगड़म कुछ कुछ तो लगता ही है। गिवन वैल्यूज देखते हैं क्या दिया है हमें, इलेक्ट्रिक फील्ड दिया है E equal to 220 kilo volt per metre, okay per metre दिया है, तो किलो वोल्ट दिया है तो इसको हमें क्या करना पड़ेगा, वोल्ट में करना पड़ेगा, तो 220 into ten to the power three volt per metre, okay ये हो गया। मैग्नेटिक फील्ड दिया है हमें बी कितना दिया है, 50 मिली टेस्ला दिया है, तो इसको भी कन्वर्ट कर लेते हैं हम, मिली मतलब ten to the power minus three tesla. Current दिया है हमें आई जो कितने का है, 0.80 मिली एम्पियर का है, मिली मतलब ten to the power minus three, तो 0.80 into ten to the power minus three ampere. सारी चीजों को हम क्या कर रहे हैं, पहले से ही चेंज करते हुए आ रहे हैं, ठीक है। निकालना क्या है हमें, फोर्स निकालनी है टारगेट में, फोर्स ऑन टारगेट। जब ये प्रोटॉन बीम क्या करेगी, हिट करेगी एक ग्राउंडेड टारगेट को, तो इसकी हमें क्या निकालनी है, फोर्स यहां पे निकालनी, ठीक है। तो स्ट्रेट मूव कर रही है तो हम क्या करेंगे, वेलोसिटी सिलेक्टर का कंसेप्ट लेंगे यहां पे, क्योंकि स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है। तो since Proton is moving, electric और मैग्नेटिक फील्ड दोनों में वो मूव कर रहा है स्ट्रेट लाइन में, तो इसका मतलब जरूर उसमें नेट फोर्स जीरो होगी। तो इसका मतलब जो हमारी इलेक्ट्रिक फोर्स है क्यू ई, वो किसके बराबर होगी, मैग्नेटिक फोर्स के, जो क्या हो जाएगी क्यू वी बी, यही होगा बिल्कुल। यहां से Q Q cancel, velocity selector का फॉर्मूला आ जाएगा V is equal to E by B. Okay, दोनों की वैल्यू पुट करते हैं यहाँ पे तो वेलोसिटी हमें निकल जाएगी, क्योंकि ऑब्वियसली बात है इंपैक्ट कर रहा है तो हमें वेलोसिटी की जरूरत है। एट लास्ट हमें क्या निकालनी पड़ेगी, फोर्स निकालनी पड़ेगी, जो मोमेंटम से मिलेगी और बाकी एन एम वी से मिलेगी। तो इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में देखते हैं कितनी है, 220 किलोवाट्स में, तो into ten to the power three divide by magnetic field 50 into ten to the power minus three tesla है। तो यहां से वेलोसिटी कितनी आ जाएगी, जो इस बीम है इस बीम की वेलोसिटी आ जाएगी हमारी 44 into ten to the power five metre per second. तो ये जो बीम है प्रोटॉन की, इसकी क्या मिल जाएगी हमें, वेलोसिटी मिल जाएगी। ओके, आगे बढ़ते हैं, एक डाटा हमने कैलकुलेट किया। अब करंट से देखते हैं हम, करंट एसोसिएटेड विथ बीम, जो बीम है उससे जो हमारा करंट क्या हो रहा है, एसोसिएट हो रहा है। तो I equal to क्या होता है, करंट इक्वल टू होता है चार्ज बाई टाइम। ये चीज हमने देखा है थर्ड चैप्टर में, करंट इलेक्ट्रिसिटी में, ठीक है। चार्ज इज इक्वल टू क्या होगा, N E, quantization of charge. Okay, तो यहां पे हम क्या लिख सकते हैं, I is equal to, यदि एन जो है क्या होगा, नंबर ऑफ पार्टिकल्स होगा, और नंबर ऑफ पार्टिकल्स यदि हम पर यूनिट टाइम में ले ले तो यहां पे हम कैसा लिख सकते हैं, I is equal to सिर्फ एन ई बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहां पे जो एन है वो क्या है, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है पर टाइम में, मतलब पर यूनिट टाइम में हम ले रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पे I is equal to N E लिख सकते हैं। टी हम एन के नीचे क्या कर दिए, कंसीडर कर दिए। ओके, तो यहां से एन देखते हैं कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होंगे, क्योंकि करंट है तो यहाँ पे ज्यादा प्रोटॉन्स होंगे, तो एन बाई क्या हो जाएगा, आई बाई ई। मैंने पहले बोला था कि एक प्रोटॉन है नहीं, यहाँ पे बी में तो करंट के कारण नंबर ऑफ प्रोटॉन्स आएंगे। ओके, करंट की वैल्यू हमें कितनी गिवन है, 0.08 into ten to the power minus three milli ampere में यही करंट की वैल्यू है। और ई की वो, ई की वैल्यू, एक बेसिक एलिमेंट यूनिट चार्ज की वैल्यू क्या होती है, बेसिक एलिमेंटल चार्ज की 1.6 into ten to the power minus nineteen.
यही होती है। ओके, यहाँ से हम सॉल्व करेंगे तो n कितना आ जाएगा हमारा, मतलब कितने नंबर ऑफ चीज रहेगी, तो 0.5 into ten to the power 16 आएगा n की value, number of protons per time एक बीम जो मूव कर रही है, मतलब बहुत सारे प्रोटॉन है। मैंने पहले स्टार्टिंग बोल दिया था कि एक ही है, नहीं मतलब बहुत सारे, आई से तो हमें समझ में आएगा। ओके, ये चीज हो गई। अब हमें देखना है कि एक प्रोटॉन का मोमेंटम कैसे निकालेंगे, क्योंकि rate of change of momentum ही क्या होता है, फोर्स होता है। मोमेंटम ऑफ ए प्रोटॉन, ठीक है, एक प्रोटॉन का मोमेंटम हम देखें तो वो कितना हो जाएगा, उसका formula m into V. Momentum क्या होता है, मास इंटू वेलोसिटी। ओके, तो यदि अब हम फोर्स निकालें उस ग्राउंडेड टारगेट में तो F is equal to क्या हो जाएगा, एक का इतना है तो n से हम मल्टीप्लाई कर देंगे, तो n m v क्या आ जाएगा, n m v। सब पता है हमें, मास याद रखना पड़ेगा कितना होता है एक प्रोटॉन का, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितने हैं उस बीम में और उसकी वेलोसिटी जो हमने निकाल ली है। ठीक है, कुछ लोग क्या करेंगे, कुछ लोग एक एक बार सॉल्व करके ना करके सीधा एक ही बार में वैल्यू पुट कर देंगे, एक ही बार में सॉल्व करेंगे। तो वैसे भी आप कर सकते हैं। एन का क्या होगा, एन का हमने क्या रिलेशन निकाला था यहाँ पे, आई बाई ई निकाला था हमने। ओके, एम तो वैसे ही रहेगा और वी का हमने क्या निकाला था, ई बाई बी। तो आप एक साथ भी सारी वैल्यू को पुट करके निकाल सकते हैं, मैंने स्टेप स्टेप में सॉल्व कर दिया। तो हम क्या करेंगे, ऊपर वाले में वैल्यू पुट करेंगे। कुछ लोग एक साथ भी पुट करके निकाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो आपको एक साथ सॉल्व करना पड़ेगा। तो वैल्यू पुट करते हैं, एन कितना आया है, 0.5 into ten to the power sixteen into mass. अब मास कितना होगा एक प्रोटॉन का, याद रखना पड़ेगा आपको, 1.67 into ten to the power minus twenty seven K G. Okay, into क्या हो जाएगा इसके साथ, v, velocity हमने कितनी निकाली थी वेलोसिटी, 44 into ten to the power five, तो 44 into ten to the power five, ये आ गया हमारा पूरा। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो फोर्स हमारी कितनी आ जाएगी, फोर्स आ जाएगी हमारी 3.76, 3.67 into ten to the power minus five newton. एक प्रोटॉन बीम के कारण उस ग्राउंडेड टारगेट में इतनी फोर्स लगेगी। तो ये आ गया हमारा आंसर। ओके, ये क्वेश्चन भी क्या हो गया हमारा, सॉल्व हो गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो अब नेक्स्ट टॉपिक चलते हैं हम। अब नेक्स्ट टॉपिक आएगा हमारा Cyclotron.
अब आएगा नेक्स्ट टॉपिक Cyclotron के बारे में। तो Cyclotron क्या होता है, इसी में है वो, क्योंकि Cyclotron में ही हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फील्ड यूज करते हैं पार्टिकल को एक्सेलरेट करने के लिए, जो हमने अभी देखा। तो जब उसमें जो चार्ज मूव करता है वो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड दोनों में करता है। तो वो टॉपिक अब हम पढ़ेंगे जब हम देख लिए कि कैसे हम फोर्स निकालेंगे जब कोई चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड दोनों में मूव कर रहा है। तो अब आता है इसी के कंसेप्ट पे बेस्ड रहता है पूरा हमारा Cyclotron. ठीक है, तो फर्स्ट पॉइंट देखते हैं Cyclotron क्या करता है। It is used to accelerate charge particles और आयंस। किसको एक्सेलरेट करने के काम आता है ये? चार्ज पार्टिकल्स और आयंस जो पॉजिटिवली या नेगेटिवली चार्ज है, to high energies. High energies में क्या करता है उनको वो एक्सेलरेट करता है। ऑब्वियस सी बात है, एनर्जी मतलब कौन सी एनर्जी होगी, काइनेटिक एनर्जी होगी यहाँ पे, जिसमें उनको हाई एनर्जी में देगा वो। एनर्जी बढ़ेगी, इसका मतलब वेलोसिटी भी उनकी बढ़ेगी। Electric and magnetic field are used in combination to increase the energy of charge particle. Electric field और मैग्नेटिक फील्ड दोनों यूज होती है, हम डिटेल में देखेंगे कैसा ऐसा होता है। दोनों यूज होती है उस पार्टिकल की एनर्जी इंक्रीज करने के लिए। कैसे होगा हम एक एक चीज को देखेंगे ध्यान से। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, थोड़ा सा इसका प्रिंसिपल जो हमारी प्रीवियस क्लास की इक्वेशन से बेस्ड है उसके ऊपर देखते हैं। The working of a cyclotron is based on the fact, जो Cyclotron की वर्किंग है वो किस फैक्ट में बेस्ड रहती है, that frequency of revolution of a charge particle is not dependent on its energy. ये किस पे प्रिंसिपल पे बेस्ड है कि जो फ्रीक्वेंसी होती है ऑफ रिवॉल्यूशन, नॉर्मल फ्रीक्वेंसी बोले या ऐसी फ्रीक्वेंसी भी बोले, कुछ भी बोल दें, जो फ्रीक्वेंसी होगी रिवॉल्यूशन की चार्ज पार्टिकल की वो इज नॉट डिपेंडेंट, वो बिल्कुल डिपेंड नहीं होती किस पे, उसकी एनर्जी पे। फ्रीक्वेंसी बिल्कुल डिपेंड नहीं होगी एनर्जी पे। कैसे? एनर्जी बढ़ेगी तो वेलोसिटी बढ़ जाएगी, वेलोसिटी बढ़ जाएगा तो उस चार्ज पार्टिकल का जो सर्कुलर मोशन करता है उसका रेडियस बढ़ जाएगा, टाइम पीरियड उतना ही लगेगा। ठीक है, कैसे? सेकंड पॉइंट को हम पहले देखते हैं, क्योंकि ये चीज हमने क्या करी है प्रीवियस लेक्चर में पढ़ी। क्या बोला Cyclotron का पहले बेसिक प्रिंसिपल, पहले हम इक्वेशन के फॉर्म में देख लेते हैं, उसके बाद मैं आपको पूरी चीजें तो बताऊंगा ही उसकी वर्किंग। तो क्या चीज देखी हमने कि जो यदि हम Cyclotron की बात करें और एक फ्रीक्वेंसी की बात करें किसकी, जब एक चार्ज पार्टिकल सर्कुलर पाथ में रहता है मैग्नेटिक फील्ड में, जब वो मोशन में होगा तो वो सर्कुलर पाथ बनाएगा मैग्नेटिक फील्ड में। क्या कंडीशन रहती है बस वहां पे कि जो वेलोसिटी है मैग्नेटिक फील्ड है दोनों एक दूसरे के 90 डिग्री रहे तो सर्कुलर पाथ में चलेगा, यही कंडीशन रहती है वहां पे। तो मैग्नेटिक फोर्स क्या करेगी, उसको सेंट्रीपिटल फोर्स जैसा वर्क कराएगी। तो यदि इस केस में हम फ्रीक्वेंसी के बारे में देखें तो वो क्या होती है, एफ। फ्रीक्वेंसी को हमने एफ में प्रीवियस वीडियो में देखा है, और फ्रीक्वेंसी क्या होती है, वन बाई टाइम पीरियड। एक साइकिल होने में कितना टाइम लग रहा है, एक साइकिल पर सेकंड में कितनी साइकिल हो रही है इसके बारे में। और टाइम पीरियड का फॉर्मूला हमारा क्या था, टू पाई एम, टू पाई एम ऊपर में क्या था, क्यूबी। तो आप देख सकते हैं फ्रीक्वेंसी ना ही किस पे डिपेंड कर रही है, does not depend, ना ही ये किस पे डिपेंड कर रही है, आर पे डिपेंड कर रही है, मतलब जो उसका रेडियस है सर्कुलर पाथ का, ना ही ये वेलोसिटी पे डिपेंड कर रही है इसकी क्या फ्रीक्वेंसी। इसका मतलब जब वेलोसिटी पे ही वो डिपेंड नहीं कर रही तो वेलोसिटी से ही काइनेटिक एनर्जी बनती है, तो इसका मतलब do not depend on on energy. Energy पे क्या होगी, वो डिपेंड करेगी ही नहीं करेगी, मतलब काइनेटिक एनर्जी के इंडिपेंडेंट रहेगी। यही चीज क्या होता है, इसका प्रिंसिपल होता है, ठीक है। और इस चीज को देखते हैं, यदि हम सिर्फ टाइम पीरियड देखें, ये टाइम पीरियड क्या होता था, प्रीवियस लेक्चर में हमने अच्छे से बात करी है, जितना टाइम लेगा वो कंप्लीट करने के लिए एक सर्कल, चार्ज पार्टिकल जब मूव कर रहा होगा मैग्नेटिक फील्ड में, तो टाइम पीरियड देखें तो यही जस्ट अपोजिट उसका, तो क्या हो जाएगा, two pi M, two pi M by Q B. तो टाइम पीरियड खुद क्या है इस केस में, इंडिपेंडेंट है वेलोसिटी का, independent of velocity. Time period खुद क्या है, वेलोसिटी के इंडिपेंडेंट है, इसलिए क्या होगा, फ्रीक्वेंसी भी क्या होगी, एनर्जी से कोई डिपेंड नहीं करेगी उसकी। ओके, एक और चीज देखते हैं, किसी को भी डाउट हो सकता है कि जब हमने टाइम पीरियड वहां पे डिराइव किया था तो उसका फॉर्मूला क्या आया था, टाइम पीरियड का फॉर्मूला आया था हमारा two pi R by V, distance upon speed, two pi R by V. तो कोई बोल सकता है कि सर यहां पे तो ये वेलोसिटी पे तो डिपेंड कर रहा है इनवर्सली, नहीं, मगर ये वेलोसिटी क्या करेगी, रेडियस के साथ कंपनसेट कर देगी। कैसे देखते हैं, यहां पे हम टू पाई और वी को ऐसे रखते हैं, आर की वैल्यू डालते हैं। रेडियस का फॉर्मूला क्या था वहां पे हमारा, M V by Q B, यही था। तो यहां से वेलोसिटी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, कैंसिल आउट हो जाएगी, मतलब वो रेडियस और वेलोसिटी का क्या है यहां पे रिलेशन, रेडियस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, वेलोसिटी, ये दोनों का रिलेशन है। मतलब जो भी रेडियस में चेंज होगा वेलोसिटी में चेंज होगा, उन लोग आपस में अपना लेन देन करते रहेंगे, टाइम पीरियड को दिक्कत नहीं देंगे। वेलोसिटी ज्यादा हुई रेडियस बढ़ जाएगा, वेलोसिटी कम हुई रेडियस कम हो जाएगा, टाइम पीरियड उतना ही लगेगा, याद रखिएगा, ठीक है। तो इन लोग आपस में अपना सेटल कर लेंगे और टाइम पीरियड को दिक्कत नहीं देंगे। ओके, अब जो फ्रीक्वेंसी ऑफ रिवॉल्यूशन बोल रहा है, किसी किसी को लग सकता है कि वो एंगुलर फ्रीक्वेंसी भी हो जाए तो भी कोई टेंशन नहीं, तो भी वो भी डिपेंड नहीं करती। एंगुलर फ्रीक्वेंसी, एंगुलर फ्रीक्वेंसी की बात करें जिसको हम जनरल क्या बोलते हैं, एंगुलर वेलोसिटी बोलते हैं, एंगुलर वेलोसिटी कॉमन शब्दों में।
तो एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा क्या होता है, ये इसकी वैल्यू ज्यादा होती है as compare to normal frequency, two pi इसकी वैल्यू ज्यादा होती है, टू पाई एफ, यही है, ठीक है। एफ फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या है, टू पाई, डाल देंगे टू पाई और टू पाई कैंसिल आउट हो जाएगा, तो क्या बचेगा सिर्फ क्यू बी बाई एम, मतलब चार्ज के मास, उस चार्ज का मास, वो उसका कितना चार्ज है और मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी, बस इसी पे डिपेंड करेगी। तो अब समझ में आया इसका जो प्रिंसिपल है वो क्या है कि जो फ्रीक्वेंसी है चार्ज पार्टिकल की वो एनर्जी पे डिपेंड नहीं करती, मतलब वेलोसिटी रेडियस दोनों पे डिपेंड नहीं करती। ये फॉर्मूला आप देख सकते हैं, सिर्फ किस पे डिपेंड कर रही है, चार्ज का मैग्नीट्यूड, मैग्नेटिक फील्ड और मास उस चार्ज का। ऐसा बोल सकते हैं कि मास में ही उसकी एनर्जी आ जाएगी, बट ठीक है। तो the working of a cyclotron is based on a fact that frequency of revolution, जो उसकी फ्रीक्वेंसी है बार बार घूमने की, एक सर, एक सेकंड में एक एक सर्कल कंप्लीट, कितना सर्कल कंप्लीट कर रहा है, of a charge particle is not dependent on its energy. Okay, second line हो गई। थर्ड लाइन जो है, थर्ड लाइन अभी हम नहीं समझेंगे, पहले हम क्या करते हैं वर्किंग देखते हैं, फिर थर्ड लाइन हमें आसानी से समझ में आ जाएगी। ठीक है, चलते हैं वर्किंग में Cyclotron की, कैसे वर्क करता है। ठीक है, तो अब बात करते हैं वर्किंग के बारे में। Cyclotron के बारे में देखा, अब नेक्स्ट हम देखते हैं कि उसकी वर्किंग कैसे रहती है, तो आपको सारी चीजें और क्लियर हो जाएगी। डायग्राम के साथ हम पूरी वर्किंग एकदम डिटेल में देखेंगे। तो फर्स्ट चीज हमें क्या करना है, एक पार्टिकल को एक्सेलरेट करना है। Cyclotron क्या करता है, पार्टिकल को एक्सेलरेट करने का काम करता है। अब क्यों जरूरत पड़ती है पार्टिकल को एक्सेलरेट करने के लिए? कभी-कभी क्या होता है कि न्यूक्लियर रिएक्शन में न्यूक्लियस तक पहुंचना इतना आसान नहीं होता है। हमें क्या चाहिए, एक ऐसा पार्टिकल चाहिए जिसकी एनर्जी ज्यादा हो, स्पीड ज्यादा हो, तभी वो किसी के भी न्यूक्लियस तक पहुंच पाएगा। और ऑब्वियस ही बात है, हम मैक्सिमम किसको यहाँ पे एक्सेलरेट करते हैं, प्रोटॉन को करते हैं। और न्यूक्लियस खुद कैसा रहता है, एज अ पॉजिटिव चार्ज रहता है, तो उस तक कोई प्रोटॉन को लेके जाना इतना आसान चीज नहीं रहेगा। तो इसलिए हम क्या करते हैं, प्रोटॉन को लेते हैं, उसको एकदम एक्सेलरेट कर देते हैं। एक्सेलरेट करेंगे तो उसकी वेलोसिटी ज्यादा हो जाएगी, वेलोसिटी ज्यादा हो जाएगी तो काइनेटिक एनर्जी ज्यादा हो जाएगी। इसलिए Cyclotron किसी भी पार्टिकल की एनर्जी बढ़ाता है या उसकी वेलोसिटी बढ़ाता है या उसका एक्सेलरेट करता है। दूसरा, हम इसका यूजेस देखेंगे एक बार डिटेल में। किसी सॉलिड के अंदर यदि हमें एक आयन प्लेस करना है तो किसी भी सॉलिड के अंदर किसी भी पार्टिकल को ले जाना इतना आसान नहीं होगा। सॉलिड की इंटरएटॉमिक फोर्सेस क्या रहती है, बहुत स्ट्रॉन्ग रहती है। तो वहां पे हम क्या करेंगे, एकदम चार्ज पार्टिकल को हम क्या करेंगे, उसके आयन के सॉलिड के अंदर हम उस आयन को क्या करेंगे, प्लेस करेंगे। ऐसा हम क्यों करते हैं, कभी हमें सॉलिड की प्रॉपर्टी को चेंज करनी, थोड़ा सा हल्का करना है, कुछ भी उसकी प्रॉपर्टी, स्ट्रेंथ, टफनेस, कुछ भी चेंज करना है, तो वो सब चीजों के काम आता है। थर्ड, इसका यूजेस क्या रहता है, रेडियो एक्टिव डीके के लिए। रेडियो एक्टिव डीके क्या है, एक प्रकार का न्यूक्लियर रिएक्शन ही है। तो न्यूक्लियस तक यदि हमें कोई चार्ज पार्टिकल पहुंचाना है तो फिर क्या जरूरत पड़ेगी, हमें इसी की जरूरत पड़ेगी। ठीक है, तो अब मेन क्या करना है, हमें एक चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी और एनर्जी इंक्रीज करनी है। तो फर्स्ट मेन चीज आता है कि क्या ये काम मैग्नेटिक फील्ड कर सकती है हमारी।
यदि हम मैग्नेटिक फील्ड की बात करें बी वेक्टर, तो क्या ये काम हमारी मैग्नेटिक फील्ड कर सकती है? तो मैग्नेटिक फील्ड क्या कर पाएगी? नहीं कर पाएगी। किसी भी चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी वो इंक्रीज नहीं कर सकती, वो बस क्या कर सकती है, उसको ट्रैप करके रख सकती है। हमने देखा है कि जब वेलोसिटी वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड दोनों क्या रहेंगे, परपेंडिकुलर रहेंगे, तो उन दोनों के परपेंडिकुलर थर्ड एक्सिस में क्या लगती है, एक फोर्स लगती है। उस फोर्स के कारण क्या होता है, पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में सर्कुलर मोशन करने लग जाता है। और यदि वेलोसिटी वेक्टर कुछ एंगल में ना तो हेलिकल मोशन करने लग जाएगा। यही चीज हमने प्रीवियसली देखी है, सर्कुलर और स्ट्रेट लाइन में भी आगे जाने लग जाएगा। तो मैग्नेटिक फील्ड क्या करेगी, ट्रैप करने का बस काम करेगी, और वो ट्रैप करने से फायदा क्या होगा वो चीज देखते हैं। तो यदि हम मैग्नेटिक फील्ड की बात करें तो does not increase, magnetic field क्या है, इंक्रीज नहीं कर पाती। वेलोसिटी की बात करें या हम बोले एनर्जी, अब हाई एनर्जी उसको कर रहे हैं तो एनर्जी का मतलब क्या है, काइनेटिक एनर्जी एक प्रकार से, स्पीड ज्यादा तो एनर्जी ज्यादा, तो मैग्नेटिक फील्ड ये काम नहीं कर पाती। क्या इलेक्ट्रिक फील्ड ये काम कर सकती है? तो हाँ, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या कर सकती है, हमारे पार्टिकल को एक्सेलरेट करने में मदद कर सकती है, वेलोसिटी को इंक्रीज कर सकती है और काइनेटिक एनर्जी को भी क्या कर सकती है, इंक्रीज कर सकती है। वेलोसिटी इंक्रीज होगी तो काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होगी। कैसे देखते हैं, अब यदि यहां पे हम एक दो प्लेट ले लें, ठीक है, और ये दो प्लेट में क्या करते हैं, हम अपना दोनों प्लेट को हम क्या करते हैं, चार्ज कर देते हैं, ठीक है। एक तरफ पूरा पॉजिटिव चार्ज और दूसरी तरफ क्या करते हैं, इस प्लेट को पूरा नेगेटिवली चार्ज कर देते हैं, ठीक है। दोनों प्लेट को हमने क्या कर दिया, चार्ज कर दिया। अब इसके बीच में यदि हम चार्ज पार्टिकल लेंगे, सबसे पहले जब हमने इसको चार्ज कर दिया तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के बारे में देख लेते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कैसे जाएगी, पॉजिटिव टू नेगेटिव जाएगी, ऐसी जाती है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस की प्रॉपर्टी, पॉजिटिव में स्टार्ट होती है और नेगेटिव में खत्म हो जाती है, ठीक है। अब इसके बीच में हम क्या करते हैं, एक चार्ज पार्टिकल ले लेते हैं क्यू, और ये जो चार्ज पार्टिकल लेंगे क्या लेंगे, पॉजिटिवली चार्ज ले लेते हैं। तो ऑब्वियस ही बात है, ये पॉजिटिव चार्ज है, इधर पॉजिटिव प्लेट है, तो वो क्या करेगा, उसको रिपेल करेगा। और ये चार्ज पार्टिकल यदि इस तरफ जाने की कोशिश करेगा रेस्ट में तो भी वो उसको रिपेल करेगा, यदि वो नेगेटिव, नेगेटिव साइड जाएगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस क्या करेगी, उसमें और फोर्स एक्सर्ट करेगी, रिपेल करेगी यहां से, और नेगेटिव चार्ज तो उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा ही करेगा। तो इसके कारण क्या होगा, यहां पे एक फोर्स एक्सर्ट करेगी कौन, इलेक्ट्रिक फील्ड एफ। और वो फोर्स हम कैसे निकालते हैं, F is equal to Q E, ऐसे करके ही हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते हैं। वेक्टर को फॉर्म में भी देख लें तो भी देख सकते हैं। यही फोर्स एक्सर्ट करती है। ई क्या होता है, electric field intensity, force experience by per unit positive test charge. Positive charge लिया है हमने, तो ऐसी फोर्स क्या करेगी, इलेक्ट्रिक फील्ड एक्सर्ट करेगी, ठीक है। अब इससे एक्सेलरेशन कैसे होगा देखते हैं। फोर्स इज इक्वल टू क्या होता है, एम ए होता है हमारा, मास इनटू एक्सेलरेशन। अब यदि यहां से एक्सेलरेशन निकालें तो वो क्या हो जाएगा, फोर्स अपॉन मास हो जाएगा। और यहां से यदि हम फोर्स की वैल्यू पुट कर दें तो क्या हो जाएगा, Q E by m। तो इसके कारण क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण इसको क्या मिलने लग जाएगा, एक एक्सेलरेशन मिलने लग जाएगा। तो हाँ, इलेक्ट्रिक फील्ड हमारा क्या कर सकती है, चार्ज की वेलोसिटी इंक्रीज कर सकती है और काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज कर सकती है। ठीक है, अब हमें क्या चाहिए कि हम ये चाहते हैं कि जब इसका एक्सेलरेशन तो इंक्रीज हो रहा है, हम चाहते हैं कि एकदम हाई एक्सेलरेशन मिले हमें, बहुत ज्यादा एक्सेलरेशन मिले, तभी तो उसकी एनर्जी ज्यादा होगी, वेलोसिटी ज्यादा होगी, काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगी। हाईली, बहुत ज्यादा हाईली एक्सेलरेट करता है ना Cyclotron. तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इस इलेक्ट्रिक फील्ड में हम एक काम क्या कर सकते हैं, या तो इलेक्ट्रिक फील्ड का ये जो बीच का डिस्टेंस है वो बढ़ा दें। कैसे, दो इक्वेशन से देखते हैं। इक्वेशन ऑफ मोशन क्या क्या होती है, एक होगी v square is equal to U square plus two A S, बिल्कुल u square plus two A S, एक ये वाली अपनी इक्वेशन होगी। दूसरी यदि हम देखें तो v is equal to क्या होता है, u plus A T, यही दो इक्वेशन रहती है हमारी। अब हम यदि चाहते हैं कि एक्सेलरेशन उस पार्टिकल का क्या रहे, बहुत ज्यादा रहे, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, u क्या है, इनिशियल वेलोसिटी, ठीक है, इनिशियल वेलोसिटी जीरो भी है या कुछ है भी, कोई फर्क नहीं पड़ता, अभी उसके बारे में हम नहीं देख रहे, कुछ भी वैल्यू हो सकती है इसकी। हम चाहते हैं कि यदि उसका एक्सेलरेशन बहुत ज्यादा हो, बहुत ज्यादा एक्सेलरेट करे, तो उसके लिए हमें क्या कंडीशन चाहिए, एक तो s ज्यादा होना चाहिए, मतलब जितने ज्यादा डिस्टेंस, मतलब ये दोनों के बीच में जितना ज्यादा डिस्टेंस रहेगा उतना ज्यादा क्या होगा, उसको टाइम मिलेगा इलेक्ट्रिक फील्ड में, उतनी ज्यादा उसको इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करेगी, एक्सेलरेट करेगी। ये एक फायदा है, एस यदि डिस्टेंस ज्यादा रहे। दूसरा एक और तरीका क्या है वेलोसिटी इंक्रीज करने का, यदि हम उसका टाइम पीरियड ज्यादा कर दें। टाइम पीरियड इसका मतलब कि जितना टाइम वो एक्सेलरेट हो रहा है वो टाइम को हम इंक्रीज कर दें, मतलब जितने देर वो इलेक्ट्रिक फील्ड में वो टाइम बढ़ा दें हम, तो उससे भी एक्सेलरेशन इंक्रीज होगा, वी ज्यादा मिलेगा अपने को, एस बढ़ाएंगे तो भी वी ज्यादा मिलेगा, ज्यादा देर तक एक्सेलरेशन रहेगा तो वेलोसिटी ज्यादा मिलेगी। तो ये दो तरीका है। मगर अब इसमें दिक्कत क्या है, यदि हम एस को लार्ज करते हैं, यदि हम डिस्टेंस लार्ज करते हैं ये दोनों प्लेट के बीच का, ठीक है, ये दोनों प्लेट के बीच का डिस्टेंस भी हम ले लेते हैं। क्या देते थे हम, जनरली डिस्टेंस लेते थे, जैसे हम कैपेसिटर में पढ़े तो इसको हम डी भी बोल सकते हैं या हम इसको एस भी बोल सकते हैं, दोनों प्लेट के बीच का डिस्टेंस। यदि हम एस को लार्ज करते हैं, एस को लार्ज करते हैं तो दो ठो प्रॉब्लम आ जाएगी यहाँ पे। यदि ये दो प्लेट्स के बीच का हम डिस्टेंस बढ़ाते हैं तो दो प्रॉब्लम आ जाएगी। देखते हैं क्या, एकदम स्टेप वाइज में। एक तो क्या होगा, साइज ऑफ मशीन इंक्रीज होगा, साइज ऑफ मशीन इंक्रीजेस, ठीक है। दूसरा इसका नुकसान ये होगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, गिर जाएगी, इलेक्ट्रिक फील्ड डिक्रीजेस।
दो इसके नुकसान होंगे। यदि हम डिस्टेंस ज्यादा बढ़ाते हैं तो ऑब्वियस ही बात है, यदि डिस्टेंस बढ़ गया तो टाइम भी ज्यादा बढ़ जाएगा, जितना देर वो चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड में रहेगा। मगर इसका नुकसान ये होगा कि मशीन का साइज इंक्रीज हो जाएगा। दूसरा नुकसान क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड डिक्रीज हो जाएगी। अब ये कैसे होगा देखते हैं। यदि हम इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला देखें तो जनरली हम इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला क्या देखे थे, E is equal to क्या होता है, one upon four pi epsilon naught into Q क्या है जो पैदा कर रहा था, क्यू बाई आर स्क्वायर, ऐसा ही हम देखते थे। यहां पे हम क्या ले रहे हैं, आर क्या रहता है, डिस्टेंस रहता है जिस पे निकालते हैं। अब यदि यहां से हम ये एक स्क्वायर को हटा दें और यहां पे क्या करें, एक और इस आर को एक और अलग से लिख लें, तो जो ये इतना पूरी वैल्यू है, ये पूरी वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी, ये पूरी वैल्यू पोटेंशियल बन जाती है। यही चीज हमने देखा है। तो इसका मतलब यदि हम यहां पे देखें, यदि हम यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में पूरा बात करें तो इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्सप्रेशन क्या आता है, हमने कई बार देखा है ये चीज, कैपेसिटर में भी हमने पढ़ा है। Electric field is equal to क्या होता है, पोटेंशियल बाई डी, डिस्टेंस, कितने डिस्टेंस पे हम देख रहे हैं। अब यदि हम डिस्टेंस इंक्रीज करते हैं दो प्लेट्स के बीच का, दो प्लेट्स के बीच का यदि हम पॉजिटिव चार्ज और ये नेगेटिव चार्ज, यदि दो प्लेट के बीच का हम डिस्टेंस इंक्रीज करते हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, गिर जाएगी। यहां पे कैसे डिस्टेंस इंक्रीज हुआ, इलेक्ट्रिक फील्ड गिर जाएगी। अब यदि हम एक्सेलरेशन का देखें तो क्या आया था, तो क्या आया था, ई, यहां पे एक्सप्रेशन देख सकते हैं हम, एक्सेलरेशन का क्या आया था, Q E by M, Q E by M. अब यदि इलेक्ट्रिक फील्ड गिर जाएगी डिस्टेंस बढ़ाने से तो एक्सेलरेशन भी गिर जाएगा, इसका मतलब क्या होगा, वेलोसिटी भी कम हो जाएगी, तो साइज इंक्रीज नहीं कर सकते हम। मतलब टाइम साइज इंक्रीज करने से क्या होगा, एक्सेलरेशन हमें ज्यादा नहीं मिलेगा। यदि ये दो प्लेट्स के बीच का हम क्या कर दिए, डिस्टेंस बढ़ा दिए, तो फिर कैसे एक्सेलरेट करें, तो हमें एक ऐसा डिस्टेंस चाहिए, मतलब हमें ये चाहिए कि चार्ज पार्टिकल क्या करे, बहुत देर तक इलेक्ट्रिक फील्ड में रहे और कंटिन्यूअसली मूव करते रहे, तो इसीलिए हम डीज यूज करते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। अब एक दिक्कत तो है डिस्टेंस की, ठीक है, डिस्टेंस की दिक्कत कैसे सॉल्व होगी Cyclotron में, हम उसके बारे में देखेंगे। नेक्स्ट चीज देखते हैं, एक और चीज हमारे लिए क्या जरूरी थी कि टाइम ज्यादा रहे, ज्यादा टाइम वो इलेक्ट्रिक फील्ड में क्या करे, चार्ज पार्टिकल्स क्या करे, स्पेंड करे। तो ये किससे कर सकते हैं हम, मैग्नेटिक फील्ड की मदद कर से मदद से कर सकते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड क्या करती है, उसको सर्कुलर मोशन में रखेगी। ये चीज हमने देखा है, बस वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे के परपेंडिकुलर होने चाहिए, तो फोर्स ऐसी लगेगी, उनके थर्ड म्यूचुअल एक्सिस में लगेगी और पार्टिकल क्या करने लग जाएगा, सर्कुलर मोशन करने लग जाएगा। तो इसके कारण क्या होगा, वो पार्टिकल को ट्रैप करके रखेगी।
और जब पार्टिकल ट्रैप रहेगा तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, उसका टाइम इंक्रीज हो जाएगा। जितने देर वो क्या रहेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड में रहेगा। मैग्नेटिक फील्ड ट्रैप करके रखी उसको इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर, इसलिए उसका क्या हो जाएगा, टाइम इंक्रीज हो जाएगा। तो मैग्नेटिक फील्ड की मदद से, मैग्नेटिक फील्ड से हमें यह मदद मिलेगी कि पार्टिकल जितना टाइम स्पेंड करता है इलेक्ट्रिक फील्ड में, वो हमें क्या मिलने लग जाएगा, ज्यादा मिलने लग जाएगा। ठीक है, तो अब हम कैसी फील्ड यूज करेंगे, क्रॉस फील्ड यूज करेंगे। इसमें क्रॉस फील्ड हम क्या करते हैं, Cyclotron में यूज करते हैं। हमने पहले लाइन में ही देखा है Cyclotron किसकी मदद से हम यूज करते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड की मदद से। इसका मतलब जो इलेक्ट्रिक फील्ड रहेगी वो क्या रहेगी, परपेंडिकुलर रहेगी, एज कम परपेंडिकुलर रहेगी किसके साथ, मैग्नेटिक फील्ड के साथ। तो ये हम क्या करेंगे, क्रॉस फील्ड यहां पे यूज करेंगे। ठीक है, तो ये थी बेसिक थ्योरी। हम हमें क्या चाहिए, ज्यादा डिस्टेंस, मतलब पार्टी जो चार्ज पार्टिकल है वो ज्यादा देर तक इलेक्ट्रिक फील्ड में रहे तो उसका मतलब टाइम ज्यादा स्पेंड करे और डिस्टेंस ज्यादा वो ट्रेवल करे। तो डिस्टेंस ज्यादा ट्रेवल हम देखेंगे डीज की मदद से होगा, टाइम ज्यादा उसको स्पेंड कराना है मैग्नेट मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड में, तो वो मैग्नेटिक फील्ड अपना काम कर देगी। ठीक है, अब बनाते हैं हम Cyclotron का डायग्राम। मतलब हमें समझ में आ गया कि हमें क्या जरूरी क्या है चार्ज को एक्सेलरेट करने के लिए। ठीक है, अब देखते हैं हम डायग्राम Cyclotron का। अब इसमें क्या करते हैं, हम दो ठोक डीज यूज करते हैं। ये हमारी एक डी हो गई और दूसरी डी। ठीक है, दोनों के बीच का डिस्टेंस एकदम ज्यादा नहीं रहता है, बट यहां पे हम क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। ओके, और ये जो डीज रहती है ये भी कैसे रहती है, होलो सेमी सर्कल रहती है, याद रखिएगा। होलो सेमी सर्कल मतलब एक तो सेमी सर्कल रहती है, साथ ही साथ बीच में क्या रहती है, बीच में होलो रहती है। इसका मतलब चार्ज पार्टिकल जो है वो क्या कर सकता है, इसके अंदर जा सकता है। ठीक है, तो क्या यूज होती है, जो डीज है हमारी वो क्या रहती है, two hollow semi circular circular metallic containers. दो हो गए hollow semi circular metallic containers. इसको हम क्या बोलते हैं, D1 और D2। नाम देखें तो इसका हम क्या बोलते हैं, डीज बोलते हैं, डी डबल ई। एक को बोलेंगे तो डी, दोनों को एक साथ बोलेंगे तो डीज बोलते हैं। ओके, बीच में क्या रहता है, इसमें एक सोर्स प्लेस रहती है। ये क्या है, हमारी सोर्स है एक, जहां से क्या होगा, हम कोई भी एक चार्ज पार्टिकल को क्या करेंगे, इसके अंदर एमिट करेंगे। ठीक है, अभी जो दोनों डीज रहती है, ये दोनों डीज किससे कनेक्टेड रहती है, एकदम हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर के साथ। यहां पे क्या लगा रहेगा, ऑसिलेटर। ऑसिलेटर का मतलब यह है कि वो क्या करेगा, एसी सप्लाई करेगा। ऐसा हम क्या करते हैं, उसका साइन बनाते हैं। ठीक है, तो ये क्या है हमारा हाई फ्रीक्वेंसी हाई फ्रीक्वेंसी, पूरा चीज अच्छे से लिख लेते हैं। हाई, हाई फ्रीक्वेंसी, यहां हम बोले वेरी हाई और very high voltage, high voltage. ये क्या रहता है, एक प्रकार का ऑसिलेटर। इसको हम क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये क्या सप्लाई करता है हमें, एसी करंट सप्लाई करता है। एसी करंट कैसा रहता है, वो हमेशा ना उसकी जो साइकिल रहती है वो आधी पॉजिटिव रहती है आधी नेगेटिव रहती है। मतलब ना वो जो डीज है, ये डीज की ना पोलैरिटी वो क्या करते रहेगा, चेंज करते रहेगा। अब कितना चेंज करेगा वो देखते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं, हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर। बहुत ज्यादा हाई फ्रीक्वेंसी रहती है इसकी। यदि हम इसकी फ्रीक्वेंसी की बात करें तो लगभग कितनी फ्रीक्वेंसी रहती है, एक लाख। एक लाख से बात करें या दस लाख तक की फ्रीक्वेंसी इसकी रहती है। एक लाख हर्ट्ज या हम बोल सकते हैं दस लाख हर्ट्ज की क्या रहती है, इसकी फ्रीक्वेंसी रहती है। हर्ट्ज का मतलब यह है कि जो एसी साइकिल रहती है वो कैसी रहती है, आधा उसका हिस्सा पॉजिटिव जाता है और आधा क्या जाता है, नेगेटिव जाता है। ये उसकी क्या रहती है, पूरी एक साइकिल रहती है। मतलब एक साइकिल में वो क्या करेगा, जब एसी करंट फ्लो होगा, ऑसिलेटर यहाँ पे करंट फ्लो कराएगा, तो एक साइकिल में आधा हिस्सा उसका पॉजिटिव रहेगा, आधा हिस्सा उसका क्या रहेगा, नेगेटिव रहेगा। और यही जो एक साइकिल है वो एक सेकंड में कितने बार बनेगी, दस लाख बार जनरेट होगी। एक सेकंड में दस लाख बार ये साइकिल बना देगा। इसका मतलब एक सेकंड के अंदर ये जो दोनों डीज है, ये दोनों डीज को प्लस माइनस प्लस माइनस खच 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 करते रहेगा एकदम ना, दस लाख बार इन दोनों को प्लस माइनस कर देगा वो। यही ऑसिलेटर का काम रहता है। एक बार एक सेकंड के लिए, मतलब एक सेकंड में दस लाख बार, एक बार इसको प्लस किया, एक बार इसको नेगेटिव किया, और यही चीज वो दस लाख और कम से कम बोल सकते हैं एक लाख हर्ट्ज, यही फ्रीक्वेंसी होती है। खच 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 पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव एक सेकंड में बहुत बार कर देगा इसको। उसका फायदा क्या होगा देखेंगे हम, ठीक है। ये चीज हो गई। अब ऑसिलेटर से कनेक्ट कर दिए, देखना देखें हमने फ्रीक्वेंसी कितनी ज्यादा है इसकी, मतलब हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर है। ओके, अब हम यहां पे क्या करते हैं, एक और इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे जनरेट हो जाएगी, इसी से जनरेट हो जाएगी हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर से। नेक्स्ट यहां पे हम क्या यूज करते हैं, मैग्नेटिक फील्ड। मैग्नेटिक फील्ड देखते हैं। और मैग्नेटिक फील्ड कैसे रहेगी, आउटवर्ड, मतलब आपकी तरफ आएगी मैग्नेटिक फील्ड। वो हम कैसे प्रोड्यूस कर सकते हैं, इसके पीछे एक नॉर्थ पोल मैग्नेट रख देते हैं, सामने साउथ पोल रख देते हैं, तो मैग्नेटिक लाइंस क्या होगी, नॉर्थ से साउथ आएगी, ठीक है। बाहर की तरफ मैग्नेट के अंदर तो वो उल्टी जाती है, ये चीज हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तो हमने क्या करी, मैग्नेटिक फील्ड भी यहाँ पे जनरेट कर दी। समझ में आ रहा है आपको क्यों हम मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे जनरेट कर रहे हैं, ताकि वो चार्ज पार्टिकल को ज्यादा देर तक ट्रैप करके रखे इलेक्ट्रिक फील्ड में। ये क्या काम रहेगा, मैग्नेटिक फील्ड का काम रहेगा। तो पूरी डॉट हम क्यों बना रहे हैं, क्योंकि ये निकल के बाहर आ रही है। यदि अंदर जाती तो हम क्या बनाते, क्रॉस बनाते। तो ऐसे हम क्या किए, यहां पे पूरी जगह में मैग्नेटिक फील्ड जनरेट कर दी पूरा इसके अंदर।
और ये पूरी डॉट क्या है जो निकल के बाहर आ रही है मैग्नेटिक फील्ड सारी, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड भी हमने इसमें जनरेट कर दी जो पूरी क्या आ रही है, बाहर की तरफ आ रही है। ओके, तो ये क्या हो गई, सारी चीज हो गई इसमें। अब हम देखेंगे इसमें कि कैसे हम एक चार्ज पार्टिकल को छोड़ेंगे तो क्या होगा। तो मैग्नेटिक फील्ड कैसी है, आउटवर्ड्स, आउटवर्ड्स मतलब आपकी तरफ निकल के आ रही है, ठीक है। अब यहां से हम क्या करते हैं, बीच से एक चार्ज पार्टिकल छोड़ते हैं सोर्स से, ऐसा चार्ज पार्टिकल जिसका चार्ज होगा क्यू और मास होगा एम, ठीक है। देखते हैं जैसी चार्ज पार्टिकल से जनरली हम क्या छोड़ते हैं, प्रोटॉन छोड़ते हैं, ठीक है। प्रोटॉन के ही काम आता है, इलेक्ट्रॉन क्यों हम क्यों नहीं लेते वो भी चीज हम आगे जाके देखेंगे। तो हमने एक चार्ज पार्टिकल यहाँ पे यहाँ से सोर्स से एक चार्ज पार्टिकल छोड़ा जिसका चार्ज प्लस क्यू होगा और मास एम होगा। तो अब उस समय, जिस समय वो चार्ज पार्टिकल छूटा सोर्स से, उस समय पोलैरिटी देखते हैं। तो ये D1 की पोलैरिटी क्या मान लेते हैं हम, पॉजिटिव रहेगी, और D2 की पोलैरिटी क्या रहेगी, नेगेटिव रहेगी। जिस समय चार्ज पार्टिकल सोर्स से निकला तो चार्ज पार्टिकल क्या होगा, जैसे ही निकला तो वो क्या करेगा, नेगेटिव की तरफ, क्योंकि वो पॉजिटिव है, नेगेटिव की तरफ क्या करेगा, वो एक्सेलरेट करेगा और अंदर की तरफ जाएगा। जैसे ही डी के अंदर वो चार्ज पार्टिकल पहुंचा, उसके कारण क्या होगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग का हम यहाँ पे क्या आ जाएगा, फिनोमिना आ जाएगा। जैसी चार्ज पार्टिकल डी के अंदर गया और वो क्या है, पॉजिटिव है, नेगेटिव के कारण एक्सेलरेट किया, अंदर गया, जैसे ही इसके अंदर पहुंचा शील्ड हो जाएगी, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस किसी भी कंडक्टर के अंदर नहीं जाती, तो यहां पे आके क्या हो जाएगा, वो रुक जाएगा। अब मैग्नेटिक फील्ड क्या करेगी, इसको एक राउंड घुमा देगी, ऐसे घुमा देगी यहां पे इसको मैग्नेटिक फील्ड। तो और अच्छे से बना लेते हैं हम। जैसी चार्ज पार्टिकल अंदर गया, इससे मैग्नेटिक फील्ड क्या करी, उसको राउंड करा दी, ठीक है। अंदर में कोई इलेक्ट्रिक फील्ड का इफेक्ट नहीं होगा, ठीक है। अब जैसे ही इसको राउंड कराई तो क्या हो गया, ये फ्रीक्वेंसी जो ऑसिलेटर है वो क्या कर दिया, पोलैरिटी चेंज कर दिया तुरंत। मतलब कैसे पोलैरिटी चेंज कर दिया, अभी तो वो उसके अंदर था जब नेगेटिव था, अब ये क्या करेगा, पोलैरिटी चेंज कर देगा, इसको नेगेटिव कर देगा और इसको पॉजिटिव कर देगा, ठीक है। ये पॉजिटिव हो गया, ये नेगेटिव हो गया, चार्ज पार्टिकल खुद पॉजिटिव है तो वो देखेगा अगला हिस्सा नेगेटिव है, सट से इसकी तरफ क्या करेगा, वो एक्सेलरेट करेगा, यहां तुरंत आएगा इसके अंदर। जैसे ही उसके अंदर आया वो फिर शील्ड हो गया, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कंडक्टर के अंदर जाती ही नहीं है। फिर मैग्नेटिक फील्ड क्या करेगी, इसको एक राउंड ऐसे घुमा देगी यहां। फिर ऑसिलेटर क्या किया, सट से तुरंत दोनों की पोलैरिटी तुरंत चेंज कर दिया, फिर खच से। ये एक सेकंड में भी एक लाख बार करता है तो सोचिए चार्ज पार्टिकल कितना जल्दी वो कर रहा होगा, मूव कर रहा होगा। फिर ऑसिलेटर क्या किया, अब ये था नेगेटिव, इसको पॉजिटिव कर दिया और इसको नेगेटिव कर दिया, सट से चार्ज पार्टिकल एक्सेलरेट होकर फिर यहां आएगा। ऐसी कर करके, ऐसी कर करके क्या हो जाएगा, उसकी एनर्जी इंक्रीज होने लग जाएगी और वो स्पाइरल मोशन में मूव करने लग जाएगा।
समझ में आया आपको कैसे मूव करेगा? सोर्स से छूटा, इस तरफ नेगेटिव पोलैरिटी रहेगी, चार्ज पार्टिकल एक्सेलरेट करके इधर चले जाएगा, मैग्नेटिक फील्ड उसको गोल घुमा देगी, तो टाइम ज्यादा लेगा वो, गोल घुमा दी, जैसे ही यहाँ पे रुका अंदर तो वो हिलेगा नहीं, शील्डेड है वो इलेक्ट्रिक फील्ड से, पोलैरिटी चेंज हो जाएगी, ऑसिलेटर सट से इसको नेगेटिव कर देगा, इसको पॉजिटिव कर देगा, तुरंत इधर एक्सेलरेट करेगा, फिर मैग्नेटिक फील्ड उसको गोल घुमा देगी, फिर पोलैरिटी चेंज हो जाएगी, ये वाला हिस्सा नेगेटिव हो जाएगा, फिर सट से इधर जाएगा। तो ऐसे करते करते क्या होता है, उसकी एनर्जी इंक्रीज होने लग जाती है, मतलब वेलोसिटी इंक्रीज होने लग जाती है। और हमने सर्कुलर मोशन में देखा है, प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा है कि यदि उसकी वेलोसिटी इंक्रीज होगी तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहती है वो रेडियस से, तो उसका जो रेडियस है वो क्या होने लग जाएगा, इंक्रीज होने लग जाएगा। इसी कारण वो क्या करेगा, स्पाइरल पाथ में मूव करने लग जाएगा। यही है वर्किंग। फिर उसके बाद क्या होता है, जब वो एकदम अपने डी के रेडियस जितना पहुंच जाता है स्पाइरल बना बना के बना बना के, तो यहां पे क्या लगे रहता है, एक डिफ्लेक्टर लगे रहता है। डिफ्लेक्टर भी हम फील्ड की मदद से ही यूज करते हैं। डिफ्लेक्टर क्या करेगा, इसको डिफ्लेक्ट कर देगा तुरंत, और यहां पे क्या रहता है, एक एग्जिट बना हुआ रहता है। तो जैसे ही डिफ्लेक्टर लगेगा वो एकदम डी के रेडियस जितना आ जाएगा, डिफ्लेक्टर उसको डिफ्लेक्ट कर देगा, यहां से बाहर वो क्या हो जाएगा, एग्जिट हो जाएगा। कैसे, हाई वेलोसिटी हाई एनर्जी के साथ। तो ये क्या है, वर्किंग हमारी Cyclotron की। ऐसे क्या करता है, मूव करता है। आपको समझ में आया कैसे वो स्पाइरल पाथ फॉलो करता है? पोलैरिटी चेंज होने के कारण पहले नेगेटिव रहेगा, सट से इधर गया, घुमा देगी मैग्नेटिक फील्ड, सट से इधर आ जाएगा। ऐसे कर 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 करके उसका स्पाइरल पाथ बन जाता है। ठीक है, तो ये थी क्या उसकी वर्किंग की कैसे वो वर्क करता है। ओके, अब यदि हम यहाँ पे इसके रेडियस का रिलेशन देखें तो ये चीज हम किसमें पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, सर्कुलर पाथ में। जब एक चार्ज पार्टिकल सर्कुलर पाथ में घूमता है तो वही क्या होगा, उसका रेडियस होगा। तो रेडियस are क्या होता है, एम we by, क्या रिलेशन रहता है, M V by Q B. ये क्या रहता है, रिलेशन। ये रिलेशन हमने किसमें डिराइव किया है, प्रीवियस लेक्चर में, जब एक पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में सर्कुलर मोशन करेगा। और ये जो रेडियस है ये क्या है, रेडियस चार्ज पार्टिकल का है। कब वो जब निकलेगा तो उसका रेडियस डी के रेडियस जितना हो जाएगा, मतलब एकदम बीच से शुरू किया है, एट लास्ट जब वो डिफ्लेक्टर से निकलने वाला रहेगा तो डी का रेडियस जितना है उतने रेडियस का हो जाएगा। कैसा मूव करेगा यहाँ पे, स्पाइरल पाथ में मूव करेगा। और आप देख सकते हैं वेलोसिटी और रेडियस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, हर एक बार क्या होगी, हर एक राउंड में उसकी वेलोसिटी इंक्रीज होने लग जाएगी। और आप बोल सकते हैं सर्कुलर कैसे कंसीडर कर रहे हैं, तो ये लगभग एक जो फर्स्ट इनर सर्कल आप देखें इसको लगभग हम एक सर्कल ही मान सकते हैं। तो इसलिए वेलोसिटी इंक्रीज होगी, हर मतलब हर बार उसकी एनर्जी इंक्रीज होगी, वेलोसिटी इंक्रीज होगी, तो हर बार में उसका हर राउंड में रेडियस इंक्रीज होने लग जाएगा। और एट लास्ट वो डी के रेडियस के साथ क्या हो जाएगा, फुल हाई वेलोसिटी एक्सेलरेशन के साथ क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। ठीक है, तो ये हो गई इसकी वर्किंग। अब हम देखते हैं यहां से इसकी वेलोसिटी हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो जो अभी हमने रेडियस का फॉर्मूला देखा वही क्या हो जाएगा हमारे वेलोसिटी, वहीं से हम वेलोसिटी निकाल सकते हैं।
तो ये वाले एक्सप्रेशन से यदि वेलोसिटी निकाले तो क्यू भी आर के साथ चले जाएगा और एम नीचे आ जाएगा। तो क्या हो जाएगा expression R Q B by M. ये क्या हो जाएगा हमारा वेलोसिटी का रिलेशन कि कैसे हम वेलोसिटी निकालेंगे। आर क्या लेंगे हम, डी का रेडियस, क्यू हमें चार्ज के बारे में पता होगा और एम क्या होगा उसका मास। ओके, काइनेटिक एनर्जी की बात करें कि कैसे काइनेटिक एनर्जी कैलकुलेट करेंगे, तो काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, हाफ एम वी स्क्वायर. यहां पे हम क्या करते हैं, वी की वैल्यू को पुट कर देते हैं, तो one by two M, V की वैल्यू क्या है, R Q B by M का होल स्क्वायर। एक एम कैंसिल आउट हो जाएगा नीचे वाले स्क्वायर के साथ, तो यही काइनेटिक एनर्जी हमें निकालने बोलता है एट लास्ट पार्टिकल की Cyclotron के न्यूमेरिकल क्वेश्चन में। तो यहां से एक तो एम कैंसिल आउट हो गया, बस ऊपर बचा, तो क्या हो जाएगा R square Q square B square by two M. तो ये क्या हो जाएगा, ये दोनों रिलेशन क्या रहते हैं हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहते हैं, वेलोसिटी का, रेडियस का और सेकंड काइनेटिक एनर्जी का। यही चीज क्या बोलता है न्यूमेरिकल में निकालने बोलता है। ठीक है, नेक्स्ट अब हम बात करते हैं फ्रीक्वेंसी की। अब जो ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी रहती है वो Cyclotron की फ्रीक्वेंसी से मैच होनी चाहिए, वरना क्या होगा, दिक्कत होने लग जाएगी। देखते हैं इस बारे में, क्योंकि जो Cyclotron की फ्रीक्वेंसी रहती है वो मतलब फ्रीक्वेंसी क्या कि जिस टाइम पीरियड के साथ वो क्या करेगा, अपना रोटेट करेगा एक सर्कल। ठीक है, तो उसके पहले हम क्या देख लेते हैं, टाइम पीरियड। इसका भी हमने रिलेशन ऑलरेडी पहले कैलकुलेट कर लिया है। जब चार्ज पार्टिकल सर्कुलर पाथ में मूव करता है तो क्या होगा time period, two pi M by Q B. Velocity पे डिपेंड नहीं करता, वेलोसिटी इंक्रीज होगी तो रेडियस उसका बड़ा हो जाएगा, मगर टाइम पीरियड क्या रहेगा उसका उतना ही रहेगा। ठीक है, ये किसके लिए रहता है, एक सर्कल के लिए रहता है, फॉर वन सर्कल। ठीक है, भले वो स्पाइरल पाथ मूव कर रहा है बट उसको हम लगभग एक छोटा सा रहता है तो सर्कल ही मान लेते हैं। अब नेक्स्ट यदि हम फ्रीक्वेंसी देखें तो फ्रीक्वेंसी क्या होती है, वन अपॉन टाइम पीरियड। तो फ्रीक्वेंसी का रिलेशन क्या हो जाएगा, जस्ट उल्टा, Q B by two pi M. तो ये क्या हो जाएगी, Cyclotron की फ्रीक्वेंसी निकालने का। अब यही जो फ्रीक्वेंसी रहेगी, यही फ्रीक्वेंसी किसके बराबर रहती है, ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी। मतलब जो इसकी फ्रीक्वेंसी है वही उतनी फ्रीक्वेंसी है, दोनों की फ्रीक्वेंसी सिंक होनी चाहिए, एकदम सेम होनी चाहिए। मतलब ऑसिलेटर भी उतने बारी क्या करेगा, खचखच से पोलैरिटी उसकी अपनी एक साइकिल वो क्या करेगा, कंप्लीट करेगा सेम उसी फ्रीक्वेंसी के साथ। तो इसको हम कैसे लिखते हैं, ओ एस सी, फ्रीक्वेंसी किसकी, ऑसिलेटर की। और इसी को हम क्या बोल सकते हैं, ये फ्रीक्वेंसी किसकी, यही फ्रीक्वेंसी क्या है, Cyclotron की फ्रीक्वेंसी है, जो ऑसिलेटर की है वही। ठीक है, तो ये क्या हो गया पूरा चीजों के बारे में। रेडियस बढ़ेगा तो ऑब्वियसली बात है वी बढ़ेगा और काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हो जाएगी इसकी। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं हम यूजेस, क्या क्या यूज है इसका।
तो फर्स्ट हमने क्या देखा, फर्स्ट यूज क्या है इसका, to study nuclear reaction, study nuclear reaction. Nuclear reaction को स्टडी करने के लिए हमें एक अंदर चार्ज पार्टिकल डालना पड़ेगा, वो चार्ज पार्टिकल को एकदम स्पीड से भेजना पड़ेगा, न्यूक्लियर से भेजना है तो उसकी मदद से हम किसकी मदद से करेंगे हम ये Cyclotron, ठीक है। To insert an ion into, insert a ion, मतलब एक आयन यदि हम इंसर्ट करना चाहें किसके अंदर, इन ए सॉलिड, एक सॉलिड के अंदर आयन इंसर्ट करने के लिए, उस सॉलिड की प्रॉपर्टी चेंज करने के लिए, और सॉलिड की इंटरएटॉमिक फोर्सेस ज्यादा रहती है, एकदम हाई एनर्जी पार्टिकल डालना पड़ेगा उसमें, तभी उसमें अंदर जाके एक आयन बैठेगा। और थर्ड इसका यूजेस क्या है, to start radioactive decay, to start radioactive decay. ये भी एक प्रकार का क्या रहता है, न्यूक्लियर रिएक्शन ही रहता है कि अपने वो पार्टिकल्स में टूटने लग जाएँगे, अलग-अलग रेडियो एक्टिव मटेरियल्स मिलने लग जाएँगे, ठीक है। तो ये था इसका यूजेस। नेक्स्ट देखते हैं हम लिमिटेशन, इसकी लिमिटेशन क्या है, लिमिटेशंस के बारे में देखते हैं। तो फर्स्ट लिमिटेशन ये है कि आपने बहुत सारी बुक्स में देखा होगा क्या कि जब आप टेक्स्ट बुक देखेंगे तो उसमें लिखा रहता है कि इलेक्ट्रॉन को भी हम क्या कर सकते हैं, Cyclotron से एक्सेलरेट कर सकते हैं, ठीक है, ऐसा आपने देखा होगा बुक्स में लिखा रहता है, बट इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ पे हम Cyclotron से एक्सेलरेट नहीं कर सकते, ठीक है। लिमिटेशंस देखते हैं और क्यों नहीं कर सकते उसके बारे में भी देखें। तो फर्स्ट यदि हम लिमिटेशन देखें तो ये cannot accelerate, cannot accelerate neutral particles. Neutral particles को ये एक्सेलरेट नहीं कर सकता। ऑब्वियसली बात है, वो डीज की पोलैरिटी चेंज हो रही है तो वो अपने अट्रैक्शन के कारण ही इधर उधर जा रहा है। न्यूट्रल पार्टिकल रहेगा तो वो कैसे मूव करेगा इलेक्ट्रिक फील्ड में, जैसे न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन को हम इसमें एक्सेलरेट नहीं कर सकते क्योंकि उसका कोई चार्ज ही नहीं रहता है, तो जो भी पार्टिकल चार्ज है उसी को कर सकते हैं। सेकंड देखते हैं लिमिटेशन इसकी, तो न्यूट्रॉन को नहीं कर सकते हम क्योंकि उसका कोई चार्ज नहीं है इसमें एक्सेलरेट, ठीक है। Cannot accelerate, accelerate very small, cannot accelerate very small particles.
ठीक है, अब यही से क्या होगा, इसी से हमें समझ में आएगा। वेरी स्मॉल पार्टिकल्स यदि हम बोले मतलब इलेक्ट्रॉन, हम इसको इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट करने के लिए यूज नहीं कर सकते हैं। ऐसा क्यों, देखते हैं कारण। फोर्स का यदि हम फॉर्मूला देखें यहाँ पे तो F is equal to क्या हो जाएगा, क्यू ई। ठीक है, ये क्या रहता है, फोर्स का फॉर्मूला। ओके, तो यहाँ से एक्सेलरेशन क्या मिल जाएगा हमें, F by M. Okay, अब एक्स फोर्स की यदि हम वैल्यू डाल दें तो क्या हो जाएगा, क्यू ई बाई एम। ये रिलेशन हमने सबसे पहले में देखा। अब जो इलेक्ट्रॉन रहता है उसका मास क्या रहता है, बहुत कम रहता है। तो जब मास उसका बहुत कम रहता है तो ये जो वैल्यू है उसकी एम की, वो क्या रहती है, बहुत कम रहती है। अब जब ये वैल्यू बहुत कम रहेगी, किसकी बात कर रहे हैं हम, इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं, तो एक्सेलरेशन क्या होगा, बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा उसका इलेक्ट्रॉन में। अब जब उसका एक्सेलरेशन बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा मतलब उसकी वेलोसिटी ना बहुत ज्यादा पहुँच जाती है, बहुत ज्यादा वेलोसिटी हो जाती है इलेक्ट्रॉन की। अब इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी होने से प्रॉब्लम यह है, एकदम ज्यादा हो जाने से यह प्रॉब्लम है कि उसकी velocity close to light, speed of the light के क्लोज पहुँचने लग जाती है। एकदम नहीं पहुँच सकते बट उसके क्लोज पहुँचने लग जाती है। अब जब किसी की स्पीड लाइट की स्पीड के भी थोड़ा सा क्लोज पहुँचने लग जाएगी ना, तो प्रॉब्लम क्या होती है, मास चेंज होने लग जाता है। कैसे, इसको हम देख सकते हैं कि आप नॉर्मल खड़े हैं, दो प्रकार का मास होता है, एक रेस्ट मास, एक मूविंग मास। जब आप नॉर्मल खड़े हैं तो आपका मास अलग है, मगर जब आप दौड़ने लग जाएँगे तो आपका मास थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, लाइट की स्पीड के आसपास तो ये बहुत ज्यादा दिक्कत करता है, ऐसे रियल लाइफ में उतना फर्क नहीं पड़ता बट फिर भी होता है। तो जब भी आप दौड़ने लग जाएँगे आपका मास क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। सेम वैसे ही इलेक्ट्रॉन का मास होने के कम होने के कारण क्या होती है, उसका एक्सेलरेशन बहुत ज्यादा हो जाता है। अब जब वो उसके एकदम हाई स्पीड में हो जाएगा तो मास चेंज होने लग जाता है। अब देखते हैं हम, यदि फ्रीक्वेंसी का हम फॉर्मूला देखें तो फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला क्या है, Q B by two pi M, यही है। अब क्या होगा, यदि मास चेंज होने लग गया, मास इंक्रीज होने लग गया या कम होने लग गया, मास चेंज होने लग गया, तो वो क्या करेगा, फ्रीक्वेंसी को चेंज करने लग जाएगा। अब जब फ्रीक्वेंसी चेंज होने लग जाएगी ऑसिलेटर और Cyclotron की, तो दिक्कत होने लग जाएगी। कैसे, यदि हम डायग्राम में देखें तो ऑसिलेटर जितनी फ्रीक्वेंसी देगा, जैसे ऑसिलेटर दो बार इसको प्लस माइनस किया, मगर इलेक्ट्रॉन इतने स्पीड में रहेगा कि वो क्या करेगा, तीन चार राउंड घूम जाएगा, तो उससे क्या होने लग जाएगी, दिक्कत होने लग जाएगी। यहाँ पे दोनों की फ्रीक्वेंसी मैच होनी चाहिए एकदम। तो इसलिए हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट करने के काम नहीं आता है Cyclotron, क्योंकि उसका मास चेंज होने लग जाता है, मूविंग मास, और मास चेंज होगा तो फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाएगी उसकी, इसलिए इलेक्ट्रॉन को उतना एक्सेलरेट करने के वो नहीं होता। थर्ड देखें हम, यदि थर्ड लिमिटेशन देखें इसका, तो कैनॉट एक्सेलरेट up to light speed. Light speed तक ये पार्टिकल को एक्सेलरेट नहीं कर सकता। ऑब्वियसली बात है, वही प्रॉब्लम होने लग जाएगी, मास की प्रॉब्लम होने लग जाएगी। लाइट स्पीड तक पार्टिकल को एक्सेलरेट किया, मास चेंज होने लग जाएगा, फिर मास चेंज होने के कारण फ्रीक्वेंसी चेंज होने लग जाएगी। तो इसलिए कोई भी पार्टिकल को ये लाइट स्पीड तक एक्सेलरेट नहीं कर सकता। ठीक है, पार्टिकल एक्सेलरेटर है, हम टीवी में देखते हैं कि बहुत सारे खतरनाक पार्टिकल एक्सेलरेटर रहते हैं जो कहीं तक भी एक्सेलरेट कर देते हैं, बट इसमें उतना नहीं होगा। क्यों ऐसा क्यों नहीं कर सकते? सेम मास प्रॉब्लम, मास के प्रॉब्लम के कारण, क्योंकि मास चेंज होने लग गया तो फ्रीक्वेंसी चेंज होने लग जाएगी। ठीक है, तो ये था पूरा Cyclotron के बारे में। आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं हम इससे रिलेटेड एक न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं ताकि हमें और अच्छे समझ में आए। देखते हैं न्यूमेरिकल। तो अब जो हमने थर्ड पार्ट, थर्ड पॉइंट जो छोड़ दिया था वो भी हमें समझ में आ जाएगा। The increase in energy increases the radius of the circular path, hence the path is a spiral. Obviously बात है, एनर्जी इंक्रीज होगी, वेलोसिटी इंक्रीज होगी, वेलोसिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रेडियस के साथ, तो रेडियस इंक्रीज होने लग जाएगा, तो वो ऐसे घूम घूम के बड़ा होके बाहर निकल जाएगा चार्ज पार्टिकल। ओके, तो अब देखते हैं हम एक एग्जांपल जिससे हमें और क्लियर हो जाएगा। तो a cyclotron oscillator frequency is 10 megahertz, ठीक है, एक Cyclotron है उसकी ऑसिलेटिंग फ्रीक्वेंसी क्या है, 10 मेगाहर्ट्ज है। What should be the operating magnetic field for the accelerating alpha, for accelerating alpha particle? Okay, magnetic field निकालनी है हमें और अल्फा पार्टिकल यूज करने बोला है। अल्फा पार्टिकल का मतलब दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन से बना होगा वो। If radius of the D is 50 centimetre, D का रेडियस दिया है हमें 50 centimetre, what is the kinetic energy in mega electron volts? Kinetic energy भी निकालनी है हमें, मैग्नेटिक फील्ड तो निकालनी है, मगर kinetic energy mega electron volts में निकालनी है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स में निकालने के लिए जूल्स को हम क्या करते हैं, एक यूनिट एलिमेंट चार्ज से डिवाइड कर देते हैं, मतलब 1.6 point six into ten to the power minus nineteen से डिवाइड कर देते हैं of the alpha particle beam produce by the accelerator. ठीक है, अल्फा पार्टिकल की निकालनी है मैग्नेटिक फील्ड और काइनेटिक एनर्जी निकालनी है। ओके, सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। तो सबसे पहले हम फर्स्ट क्या लिखते हैं, अपनी गिवन वैल्यूज। क्या क्या गिवन है हमें। फर्स्ट हमें दिया है फ्रीक्वेंसी दिया है, और वो कितनी दिया है, 10 मेगाहर्ट्ज, 10 मेगाहर्ट्ज। ठीक है, मेगा को हर्ट्ज में चेंज कर देते हैं तो क्या हो जाएगा, 10 into ten to the power six hertz. Mega मतलब 6 होता है, या टेन टू the power seven भी लिख सकते हैं कुल मिला के इनको। ठीक है, रेडियस दिया है किसका, डी का रेडियस दिया है, तो जब वो निकलेगा तो इसी रेडियस से निकलेगा। कितना दिया है, 50 सेंटीमीटर। ओके, इसको भी मीटर में चेंज कर लेते हैं, 50 into ten to the power minus two metre आ जाएगा। ओके, और क्या निकालने बोला है हमें, मैग्नेटिक फील्ड निकालने बोला है और काइनेटिक एनर्जी निकालने बोला है। किसमें, वो भी मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स में। ये दो चीज क्या बोला है, हमें निकालने के लिए बोला है। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले क्या रिलेशन यूज करते हैं, फ्रीक्वेंसी का रिलेशन यूज करते हैं। मगर उसके पहले हमें यह निकालना पड़ेगा कि एक और चीज क्वेश्चन में क्या गिवन है कि अल्फा पार्टिकल यूज कर रहे हैं हम, अल्फा पार्टिकल दिया हुआ है, तो हमें फर्स्ट क्या करना पड़ेगा, इस अल्फा पार्टिकल का मास और चार्ज निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो मास देखते हैं, अल्फा पार्टिकल का मास, अल्फा पार्टिकल का कितने से बना रहता है, दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन से बना रहता है, दोनों का मास प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का लगभग सेम रहता है। तो फोर, चार पार्टिकल से मिलकर बना है और एक प्रोटॉन का हम क्या ले लेते हैं, मास ले लेते हैं, जिसकी वैल्यू कितनी होती है 1.67 point six seven into ten to the power minus twenty seven K G. ये वैल्यू आपको याद रखनी पड़ेगी, दो बहुत बार यूज हो रही है ये। ठीक है, तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो मास कितना आ जाएगा अल्फा पार्टिकल का, मास आ जाएगा 1.67, सही वैल्यू ली है हमने, 6.68 into ten to the power minus twenty seven, ये क्या आ जाएगा, मास आ गया अल्फा पार्टिकल का। नेक्स्ट चीज हमें क्या निकालनी है, इसका चार्ज निकालना है, क्योंकि फ्रीक्वेंसी में मास तो यूज भी होगा और चार्ज भी यूज होगा। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं हम चार्ज क्यू किसका, अल्फा पार्टिकल का। अब चार्ज निकालने के लिए हम क्या करेंगे, टू से इंटू करेंगे, क्यों, क्योंकि दो प्रोटॉन में ही चार्ज होगा, न्यूट्रॉन में तो चार्ज नहीं होगा। ठीक है, तो टू इंटू एन ई से भी निकाल, आ, मतलब ई क्या होगा, बेसिक एलिमेंट चार्ज। पूरा फॉर्मूला लिख देते हैं। क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज ही एक प्रकार का हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं, जो क्या होता है, एन ई। ठीक है, एन कितना होगा, टू, क्योंकि दो ही प्रोटॉन है उन्हीं का चार्ज है। और बेसिक यूनिट चार्ज क्या होगा, one point six into ten to the power minus nineteen. तो चार्ज कितना आ जाएगा अल्फा पार्टिकल का, इसको हम सॉल्व करेंगे तो three point two into ten to the power minus nineteen coulombs, ये आ गया अल्फा पार्टिकल का चार्ज। ठीक है, अब जब हमें सारी चीज पता है तो अब हम क्या कर सकते हैं, फ्रीक्वेंसी के रिलेशन से मैग्नेटिक फील्ड निकाल सकते हैं। तो यूज करते हैं फ्रीक्वेंसी का, ये सेम उसी के लिए रखता है, सर्कुलर पाथ वाले के लिए भी यही यूज होता है, Cyclotron के लिए भी यही यूज होता है। क्या होगा फ्रीक्वेंसी का formula, F is equal to two pi M, sorry Q B by two pi M, Q B by two pi M. यहां से हमें क्या करनी है, मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है, तो ऊपर दे देते हैं, तो B is equal to F two pi M और नीचे डिवाइड में क्या आ जाएगा, Q। तो इस रिलेशन में हम वैल्यू पुट करेंगे तो क्या मिल जाएगी हमें, मैग्नेटिक फील्ड मिल जाएगी। ठीक है, पुट करते हैं तो B equal to frequency 10 into ten to the power six है, ठीक है, 10 टू द पावर 7 ले लेते हैं इंटू 2 पाई, यही है, ओके। और क्या वैल्यू है, एम, मास हमने कितना निकाला है, 6.68 into ten to the power minus twenty seven, ठीक है, तो उसकी भी वैल्यू पुट कर देते हैं into 6.68 into ten to the power minus twenty seven. ऊपर में सारी वैल्यू आ गई, नीचे में क्या है, चार्ज, तो चार्ज हमने कितना निकाला है, 3.2 into ten to the power minus nineteen. इसको सॉल्व करेंगे तो हमारी मैग्नेटिक फील्ड कितनी आ जाएगी, 1.311 टेस्ला। ये आ गया हमारा एक आंसर जो हमें निकालने बोले। सेकंड देखते हैं, सेकंड हमें क्या निकालने बोला है, काइनेटिक एनर्जी निकालने बोला है, और वो भी किसमें निकालनी है हमें, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स में निकालनी है, ठीक है। देखते हैं क्या होगा काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला। अभी हमने देखा है R square Q square B square by two M, यही होगा। वैल्यू पुट कर देते हैं, रेडियस हमें डी का गिवन है कितना, 50 सेंटीमीटर गिवन था, तो 50 into ten to the power minus two का whole square into Q, charge कितना था 3.2 into ten to the power minus nineteen का होल स्क्वायर। मैग्नेटिक फील्ड कितनी आई, 1.311 टेस्ला आई, तो इसका भी whole square divide by 2 into mass, mass हमने कितना निकाला है अल्फा पार्टिकल का, 6.68 into ten to the power minus twenty seven, ये निकाला है, ओके। तो इसको हम करेंगे तो वो क्या आ जाएगी, जूल्स में आ जाएगी, ठीक है। बट हमें क्या करना है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स में निकालना है, तो अब इसके साथ हम मल्टीप्लाई करेंगे एक बेसिक ई, ई की वैल्यू, तो 1.6 into ten to the power minus nineteen. अब जो आंसर आएगा वो किसमें आ जाएगा हमारा, मेगा, मतलब इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स में आ जाएगा आंसर, और मेगा तो हम देख सकते हैं कि कितना डिजिट आंसर आ रहा है। इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर बड़े नंबर्स में आएगा, बट उसको आप मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स में लिख सकते हैं। तो काइनेटिक एनर्जी कितनी आएगी हमारी, 20.5, इसको आप सॉल्व करेंगे तो 20.5 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स। तो ये आ गया हमारा एक और आंसर जो चीज हमें निकालने बोली। तो ऐसा ही क्वेश्चन पूछेगा आपसे, नॉर्मल चीजें निकालने का, रेडियस निकालने का, वेलोसिटी निकालने का। ये क्वेश्चन भी क्या हो गया, सॉल्व हो गया, ठीक है। अब देखते हैं हम अपना नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक एक और क्या रहता है, मैग्नेटिक बॉटल के बारे में कि क्या होती है मैग्नेटिक बॉटल। ओके, तो टॉपिक नेम क्या है हमारा, मैग्नेटिक बॉटल इसको हम एक और चीज क्या बोलते हैं, इसके चार नाम होते हैं। मैग्नेटिक बॉटल, इसको हम मैग्नेटिक कंटेनर भी बोलते हैं, ठीक है। और दूसरे दो नाम मैग्नेटिक कंटेनर के साथ इसको हम बोलते हैं मैग्नेटिक मिरर। तो जब भी आप ये सब नाम देखें मतलब समझ जाना कि वो क्या है, चारों एक ही चीज है। और मैग्नेटिक ट्रैप, मैग्नेटिक ट्रैप, ये सारी चीजें किसको बोलते हैं हम, पूरे चारों चीजों को मैग्नेटिक बॉटल को बोलते हैं, ठीक है। तो अब देखते हैं मैग्नेटिक बॉटल क्या होता है। ये क्या यूज का, ये हम मैग्नेटिक बॉटल का मेन यूज क्या है, ये चार्ज को ट्रैप करने के काम आता है। चार्ज मतलब जैसे जो एकदम हाईली चार्ज पार्टिकल्स होते हैं, जैसे प्लाज्मा। प्लाज्मा क्या होता है, एकदम ही हाईली चार्ज आयंस रहते हैं ना, उसको ट्रैप करने के काम आता है, ठीक है। अब जैसे हम देखें तो आप देखे होंगे दो ठो हाइड्रोजन, बात करते हैं दो ठो रिएक्शन की। आप जानते होंगे क्या, न्यूक्लियर फिजन और न्यूक्लियर फ्यूजन के बारे में बात करते हैं। हम जो अब जितने भी पावर प्लांट्स आप देखते होंगे, सब पावर प्लांट्स में क्या होता है, न्यूक्लियर फिजन होता है। फिजन मतलब एक न्यूट्रॉन देते हैं, यूरेनियम को तोड़ते हैं अलग-अलग भाग में, मतलब फिजन करते हैं, वहां पे भेद करते हैं, भाग करते हैं, ठीक है। इससे न्यूक्लियर एनर्जी मिलती है। दूसरा क्या होता है, न्यूक्लियर फ्यूजन होता है। फ्यूजन मतलब जोड़ना। ये किस लिए काम आता है, इसको हम कंस्ट्रक्टिव पर्पस के लिए यूज नहीं कर सकते, क्योंकि इतना खतरनाक होता है कि हम उसको कंट्रोल नहीं कर सकते। ये किसमें होता है, सन में होता है। जितने भी स्टार्स होते हैं उसमें सब यही रिएक्शन होता है। क्या होता है, दो हाइड्रोजन को हम क्या करते हैं, फ्यूज करते हैं। दो हाइड्रोजन जब फ्यूज होते हैं उसके दो आइसोटोप्स ड्यूटेरियम और ट्रिटियम, तो बहुत ज्यादा एनर्जी रिलीज करता है। मगर दो हाइड्रोजन को फ्यूज करने के लिए ना बहुत ज्यादा पावर चाहिए रहता है, मतलब बहुत ज्यादा हीट एनर्जी चाहिए रहता है, मतलब बहुत ज्यादा टेम्परेचर चाहिए रहता है। सन की यदि आप कोर का टेम्परेचर देखेंगे तो मिलियन डिग्रीज में रहता है वो, इतने मिलियन डिग्रीज में वो फ्यूजन होता है, तो नॉर्मल हम यहां कर नहीं सकते। और यदि आप सन के एकदम बाहर सरफेस का भी टेम्परेचर देखेंगे तो वो भी छह, पांच हजार, छह हजार डिग्री सेल्सियस रहता है। तो यदि हमें दो हाइड्रोजन के एटम्स को फ्यूज करना है तो वो एक प्रकार के प्लाज्मा टाइप की एनर्जी देगा। उसको फ्यूज करने के लिए हमें टेम्परेचर चाहिए, बहुत ज्यादा लाखों डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर चाहिए। तो वो टेम्परेचर हम कैसे लेके आएंगे? और यदि हम वो टेम्परेचर जनरेट भी कर दिए तो जिस कंटेनर में हम वो रिएक्शन करेंगे इतने ज्यादा डिग्री सेल्सियस में, तो वो कंटेनर भी गल जाएगा। तो हमें क्या चाहिए, एक जगह चाहिए जिस जगह में हम एकदम plasma, fourth state of matter, एकदम ही हाईली चार्ज्ड आयन को हम क्या कर सके, रख, रख सके उसके अंदर। तो इसलिए हम क्या यूज करते हैं, मैग्नेटिक ट्रैप और मैग्नेटिक बॉटल यूज करते हैं, जो क्या करता है उसके अंदर सेव करके रखता है।
अब जितना भी ये हाइड्रोजन फ्यूजन होता है, हाइड्रोजन फ्यूजन मतलब दो हाइड्रोजन को हम जोड़ रहे हैं, या न्यूक्लियर फ्यूजन बोले जो सन में होता है, इसको हम बॉम्ब्स में यूज करते हैं। हाइड्रोजन बॉम्ब जो होता है, क्योंकि हम उससे एनर्जी तो नहीं प्रोड्यूस कर सकते, ठीक है, किसी को उड़ा देते हैं, तो बॉम्ब्स में हम इसको यूज कर सकते हैं। बट जब दो हाइड्रोजन को फ्यूज करना है तो उसके लिए बहुत ज्यादा एनर्जी चाहिए। ये एनर्जी कहां से मिलेगी हमें? तो ये एनर्जी हम न्यूक्लियर फिजन से लेते हैं। एक न्यूक्लियर रिएक्शन करते हैं, उस न्यूक्लियर रिएक्शन की एनर्जी से हम न्यूक्लियर फिजन कर पाते हैं। तो जितने भी हाइड्रोजन बॉम्ब्स होते हैं उसमें हाइड्रोजन फ्यूजन शुरू करने के लिए एक न्यूक्लियर फिजन करते हैं, हम एक एटम बम यूज करते हैं, तभी क्या होता है, हाइड्रोजन फ्यूजन होता है। तो यही चीज हम किसमें करते हैं, मैग्नेटिक ट्रैप की मदद से करते हैं। ये कैसा बने रहता है, दो सोलोनॉइड का बने रहता है। एक सोलोनॉइड की रिंग ऐसे रहती है और दूसरी सोलोनॉइड की रिंग ऐसे रहती है। सोलोनॉइड जानते हैं हम, पूरा वो रहेगा एक प्रकार से, उसकी मैग्नेटिक फील्ड जो रहेगी क्या होगी, इसके अंदर से जाएगी, ठीक है। तो ये क्या है, दो सोलोनॉइड जिसमें क्या होते रहेगा, करंट फ्लो करते रहेगा, या आप इसको एक करंट कैरिंग लूप भी बोल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कुछ भी बोल सकते हैं, दोनों मैग्नेटिक फील्ड पैदा करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में तो हम यही देखेंगे कि एक करंट जो कैरिंग लूप होता है वो क्या आता है, एक प्रकार के मैग्नेट जैसा बिहेव करता है। तो ऐसा हम लेते हैं। अब यहां से यदि हम मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की बात करें तो वो बीच से एकदम यूनिफॉर्म रहती है और ऊपर वहां जाके क्या होंगी, एक्सपैंड होंगी। तो ये क्या हो जाएगी हमारी मैग्नेटिक फील्ड लाइन, ऐसे रहेंगी, इससे पास होंगी पूरी। ये हो गई हमारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। बीच वाला जो सेक्शन है, बीच में क्या रहती है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस वीक रहती है। इसके पास दोनों लूप के पास या सोलोनॉइड बोले दोनों के पास क्या रहती है, वो एकदम स्ट्रॉन्ग रहती है, बट बीच में क्या रहेगी, वो वीक रहेगी। अब ये कैसे ट्रैप करेगा देखते हैं। हमने ये देखा है कि जब भी हम मैग्नेटिक फील्ड में किसी एक चार्ज पार्टिकल को किसी एंगल के साथ, मतलब वेलोसिटी मैग्नेटिक फील्ड के साथ एक एंगल बनाएगी, उस एंगल से छोड़ेंगे तो वो कैसा मोशन बिहेव चालू करता है, हेलिकल मोशन। गोल भी घूमता है मैग्नेटिक फील्ड के कारण और आगे भी बढ़ता है, तो हेलिकल मोशन करता है ऐसे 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 कर। तो यहां पे भी मैग्नेटिक फील्ड है, यदि हम एक चार्ज पार्टिकल यहां से टेढ़ा छोड़ दिए तो वो चार्ज पार्टिकल क्या करेगा, ऐसे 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 हेलिकल मोशन करने लग जाएगा। अब वो प्लाज्मा है, क्या काम आता है, ये कंटेन करने के काम आती है हमारी मैग्नेटिक बॉटल, मतलब एक हाईली चार्ज पार्टिकल को हम इसमें रखते हैं। तो क्या काम आती है, used to contain high energy plasma. Plasma क्या होता है, हमारा फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर रहता है।
Fourth state of matter, मतलब बहुत ही ज्यादा चार्ज पार्टिकल आयंस रहते हैं। तो ये वही कंटेन करने का आता है। तो एकदम हाई चार्ज पार्टिकल को हम इसके अंदर छोड़ेंगे एक एंगल के साथ, तो मैग्नेटिक फील्ड में वो क्या करने लग जाएगा, हेलिकल मोशन करने लग जाएगा। अब वो सोचता है कि मैं इससे बाहर निकलूं इस मैग्नेटिक फील्ड से, तो वो कहां से निकलने की कोशिश करेगा? जैसे आप एक रूम के अंदर हैं और आप चाहते हैं कि रूम से बाहर निकलना चाहते हैं, तो आप दीवार तोड़ के तो नहीं निकल सकते। आप कहां से कोशिश करेंगे? या तो खिड़की से निकलने की कोशिश करेंगे या दरवाजे से निकलने की कोशिश करेंगे। तो ये चार्ज पार्टिकल क्या करता है, सोचता है कहां से निकलूं, तो जहां मैग्नेटिक फील्ड है वहीं से निकलने की कोशिश करता है। तो बीच वाले तक आता है वो कि मैं यहां से निकलूं, बट क्या होता है कि वो मूव करते रहता है, तो अपनी इनर्शिया के कारण क्या होता है, वो आगे चल देता है। जब आगे चल के दूसरे इस रिंग सर्कुलर कॉइल या सोलेनॉइड के पास पहुंचता है तो देखता है यहां फिर मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग है। मैग्नेटिक फील्ड दोनों के पास में स्ट्रांग रहेगी, बीच में वीक रहेगी। तो यहां पे वो आता है तो देखता है फिर मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग है, ठीक है। तो यहां से वो फिर निकलने की कोशिश करता है कि मैं बीच से निकलूंगा, फिर बीच में आता है मगर अपनी इनर्शिया के कारण फिर आगे चले जाता है, फिर आके देखता है यहाँ पे फिर मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग है, फिर वो वापस आने की कोशिश करता है। तो ऐसे करने के कारण क्या रहता है कि ट्रैप रहता है इसके अंदर। तो इसी के अंदर हम क्या करते हैं, पार्टिकल्स को ट्रैप करते हैं और उसी के बाद हम क्या करेंगे, न्यूक्लियर फ्यूजन चालू करने के लिए एक न्यूक्लियर फिजन कर देंगे यहाँ पे। इसी के अंदर हम एक एटम बॉम्ब कुछ टाइप का डाल देंगे, तो उसकी एनर्जी के कारण क्या हो जाएंगे, जो पार्टिकल्स हैं वो फ्यूज हो जाएंगे। इसकी एनर्जी के कारण एक एटम बम डाल दिए इसके अंदर, तो इसकी एनर्जी के कारण चार्ज पार्टिकल्स फ्यूज हो जाएंगे, तो वो एक प्रकार का हाइड्रोजन बम बन जाएगा। तो यही क्या रहता है, इसका कंसेप्ट रहता है मैग्नेटिक ट्रैप। इसमें हम हाई एनर्जी पार्टिकल्स को ट्रैप करके रखते हैं। इधर जाएगा, बीच से निकलने की कोशिश करेगा, इनर्शिया के कारण फिर आगे चले जाएगा, आगे जाके देखेगा अरे यार यहाँ फिर मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रॉन्ग है, फिर वापस आएगा, फिर इनर्शिया के कारण आगे चले जाएगा। तो पार्टिकल्स क्या रहते हैं, इसमें ट्रैप रहते हैं, ठीक है। तो ये वाला क्या था पूरा हमारा लेक्चर। ये लेक्चर अभी यहीं पे खत्म होता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे कि कैसे मैग्नेटिक फील्ड एक पूरे वायर, तार, कंडक्टर में कैसे फोर्स लगाती है, ये चीज देखेंगे। तो अभी तक के लिए इतना ही। थैंक यू, बने रहे हमारे साथ।